हेलो दोस्तों, नमस्कार। Santoshi IAS में आप सभी का स्वागत है। यहाँ पर आज पॉलिटी का पार्ट थ्री लेकर आए हैं। इस पार्ट थ्री में जितने भी आर्टिकल्स होंगे, लग दोनों मतलब सब आर्टिकल हमारे पास क्वेश्चन के फॉर्म में लगभग सौ से अधिक आर्टिकल्स थे। क्वेश्चन जो प्रीवियस ईयर पेपर में, चाहे वो आईएएस हो, चाहे पीसीएस हो, चाहे सीडीएस हो, चाहे जो हो, जो सब में पूछे गए थे, सब कुछ लगभग हंड्रेड क्वेश्चन था, हंड्रेड प्लस क्वेश्चन था। हमने यहाँ पर आज लगभग साठ क्वेश्चन लेकर आए हैं। साठ क्वेश्चन यहाँ पर कर लेते हैं, साठ क्वेश्चन अगले वीडियो में कर लेंगे। और आपका आर्टिकल से एक भी क्वेश्चन गलत नहीं होगा, कहीं भी कोई भी पेपर दीजिए आप। तो हम ध्यान में रखते हुए आपका पीसीएस प्री के पेपर का उसी को लेकर चल रहे हैं, ठीक है। तो चलते हैं, शुरू करते हैं। जो लोग नए होंगे प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, वीडियो को लाइक कर देंगे। हाँ, एक बात और बता देता देना चाहता हूँ, जितने भी यहाँ पर क्वेश्चन होंगे वो क्वेश्चन को हम तो बताएंगे, इससे आगे भी हम पूरे डिटेल में उसको बताते हैं, ठीक है। जितने भी क्वेश्चन होंगे उसके बैकग्राउंड में कौन कौन सी चीज़ें होती हैं वो सब यहाँ पर बताया जाएगा। तो चलते हैं, शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। अब देखिए पहला क्वेश्चन आपको कहा क्या रहा है। देखिए पहला क्वेश्चन कह रहा है, Indian parliament has the power of to create a new state under which of the following constitution provision. ये कह रहे हैं, देखिए ये बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल है ये, ठीक है। आज आपको हम बताएंगे कि दो और तीन में क्या अंतर है, आर्टिकल दो और तीन में। कह रहे हैं किस प्रावधान के अंतर्गत भारतीय संसद को नया राज्य बनाने का अधिकार है। अब यहाँ पर आप क्या जब पेपर में बैठेंगे तो सोचेंगे ये दो होगा या तीन होगा, ये सब नहीं मानेंगे आप, सिर्फ दो ही तीन में इसी में कंफ्यूज होंगे अगर आप पढ़े होंगे पूरी तरह से कि हम यहाँ पर दो लगाएं या तीन लगाएं। तो देखिए दो और तीन का आज हम कॉन्सेप्ट आपको बताते हैं। जब आर्टिकल दो की बात करता है, कौन से आर्टिकल आपका दो की बात करता है तो और आर्टिकल तीन की बात करता है, तो इस दो और तीन में मेजर अंतर नहीं है, थोड़ा सा ही अंतर है, लेकिन उस अंतर को समझिएगा। जब आर्टिकल दो की बात करता है तो आपका नए राज्य का प्रवेश, मतलब जो नया राज्य की प्रवेश होगा और स्थापना होगा वो किया जाएगा। जैसे मतलब जब आपके पेपर में इस्टेब्लिशमेंट एंड एडमिशन दिया रहे, वो तो दोनों में ही लगभग दिया रहता है, इस्टेब्लिशमेंट और एडमिशन। अब देखिए हम कुछ एक एग्जांपल लेते हैं, ठीक है। जैसे आपका सिक्किम, पहले क्या ये भारत का राज्य था क्या? सिक्किम पहले भारत का राज्य था क्या? पहले भारत का राज्य नहीं था, एक स्वतंत्र क्षेत्र था ये, ठीक है। सिक्किम एक स्वतंत्र क्षेत्र था। अब भारत को उस अपने में मिलाना है, भारत ने सिक्किम को पचहत्तर में अपने में मिलाया, नाइनटीन सेवेंटी फाइव में ये भारतीय संघ में मिला लिया। तो क्या आप कहेंगे दो के थ्रू मिलाया या तीन के थ्रू मिलाया?
तो आप याद रखिएगा वो दो के थ्रू मिलाया, तीन के थ्रू नहीं मिलाया। आप पूछेंगे तीन के थ्रू कैसे? अब तो ये पता चला कि दो के थ्रू उनको मिलाया जाएगा, वो जो भारत के अभी हिस्से ही नहीं है, राज्य ही नहीं है, मतलब वो कहीं और से हम, जैसे एक स्कूल है, ये ये यहाँ पर ढेर सारे बच्चे पढ़ रहे हैं, तो एक बच्चा यहाँ पर है, ये बच्चा इस स्कूल का स्टूडेंट नहीं है, इसको इसमें प्रवेश दिया जाएगा, इस स्कूल में इस बच्चे को इसमें प्रवेश दिया जाएगा। और तीन ये कहता है कि ये जो यहाँ पर बच्चे ऑलरेडी पढ़ रहे हैं, इनको मान लीजिए एक क्लास वन में पढ़ रहा है ये, तो इसको क्लास थ्री में कर देंगे या क्लास टू में कर देंगे, मतलब इसके साथ अंदर ही मतलब उसको टू थ्री में कर सकते हैं। वो तीन की बात करते हैं। जैसे आपका क्या है, जैसे आपका बिहार है, मान लीजिए बिहार है, बिहार क्या है, बिहार से एक राज्य और कौन बना, दोनों में राज्य की स्थापना की, नया राज्य बनाने की बात किया गया है, लेकिन बिहार एक पहले से राज्य था, उसको तोड़ के झारखंड बना दिया गया, ठीक है, बिहार को तोड़ के झारखंड। वैसे अपने यूपी उत्तर प्रदेश देखिए, उत्तर प्रदेश से एक क्या उत्तराखंड बना दिया गया। तो ये सब तीन में आ रहा है। जो किसी अब जो राज्य के अंदर तोड़ मरोड़ करके, तोड़ मरोड़ मतलब तोड़ दीजिए या उसका बाउंड्री चेंज कर दीजिए, एक नया राज्य बना दीजिए, वो सब तीन में आता है। तीन वाला सिंपल है कॉन्सेप्ट, लेकिन जो दो वाला है वो थोड़ा गवर्नमेंट के लिए वो होता है। जैसे आप पाकिस्तान लेने की बात करेंगे, पूरा बलूचिस्तान हमारा हो जाएगा, तो किस में वो दो में करेंगे, क्योंकि वो बलूचिस्तान हमारा नहीं है तो वो उसको हम अपने खुद के अंदर ले लेंगे, ठीक है। वो दो जो हमारा भाग नहीं है उसको अगर लेंगे तो वो दो की बात होती है। जो हमारा ऑलरेडी भाग है, बिहार हमारा ऑलरेडी भाग है, उत्तर प्रदेश हमारा ऑलरेडी भाग है, पेप्सू, पेप्सू के तोड़ के क्या बना आपका पंजाब बन गया, पंजाब के बाद और ये पंजाब के बाद कौन बना, हरियाणा बन गया, ये दोनों स्टेट बन गए पेप्सू तोड़ के। और कौन सा आपका बन गया स्टेट, आंध्र प्रदेश, अभी रिसेंटली में आंध्र प्रदेश तोड़ के तेलंगाना बन गया। तो ये सब किसके अंदर, ये सब आपका तीन के अंदर, जो एक स्टेट है, मान लीजिए ये स्टेट की बाउंड्री है और इसी में से एक तोड़ के ये बन गया, तो ये तीन के अंदर जाएगा। और जो नए प्रवेश करेंगे राज्य, मतलब जो स्टेट कोई भी ज़मीन या कोई क्षेत्र जो भारत के अंदर प्रवेश करेंगे वो दो में आता है, ठीक है। लेकिन आपको इस क्वेश्चन में देखिए, भारतीय संसद को नया राज्य बनाने का अधिकार है, ये तो दिया नहीं है, कौन सा है कौन सा नहीं है, है मतलब ये प्रवेश कर रहे हैं कि प्रवेश नहीं कर रहे हैं। तो नया राज्य बनाने का अधिकार कौन है, कर रहे हैं new state under which वो following constitution and provision create, कौन सा नया स्टेट क्रिएट करेंगे, ये मतलब इसकी बात कर रहे हैं। तीन, यहाँ पर हम तीन लगा देंगे, ठीक है। लेकिन क्वेश्चन में कंफर्म नहीं है। नया राज्य जब एक होता है स्टेब्लिशमेंट पर आस्था मतलब लाना, किसी मतलब बाहर से लाना, जब कोई नया राज्य शामिल किया जाता है तो वो दो में आता है, लेकिन यहाँ क्रिएट किया गया है, शामिल नहीं किया गया, यहाँ क्रिएट किया गया है। तो क्रिएट क्या, बिहार से झारखंड बना दिया गया, तो क्रिएट ही किया गया, तो यहाँ पर तीन हो जाएगा, ठीक है, तीन हो जाएगा, आर्टिकल तीन रखेंगे। ऐसे काफ़ी क्वेश्चन आपके पेपर में पूछे गए हैं, अभी हम बताएंगे। चलते हैं नेक्स्ट देखते हैं। अब देखिए यहाँ पे कह रहा है according to the article three, article three की ही बात कर रहा है इसमें, मतलब आर्टिकल थ्री मतलब क्या है, बिहार है उसको तोड़ मरोड़ के झारखंड बना दिया गया, उत्तर प्रदेश को तोड़ मरोड़ के उत्तराखंड बना दिया, इसकी बात कर रहे हैं। Constitution of India, the parliament में लॉ, ये कह रहे हैं अनुच्छेद की तीन के अनुसार संसद विधि द्वारा क्या होता है, किसी भी देश पर आक्रमण की घोषणा कर सकती। यहाँ आ, तीन में तो हम कह रहे हैं कि अपना जैसे बिहार है या यूपी है उससे बना रहा है, बन रहा है ना, तो ये कहाँ कह रहा है कि ये किसी भी देश, तो ये तो है ही नहीं है। किसी भी राज्य की सीमाओं में परिवर्तन, अभी हम क्या बताएं, चाहे बिहार हो, चाहे अपना यूपी हो, चाहे आपका आंध्र प्रदेश हो, कोई भी उसके सीमाओं में परिवर्तन करके एक नया राज्य क्रिएट कर दिया जाता है, तो वो किस में आता है, आर्टिकल तीन में आता है। तो ये एकदम सही कर रहे हैं, तीन की बात कर रहे हैं तो एकदम ये सही कर रहे हैं। नेक्स्ट देखते हैं, किसी भी राज्य का क्षेत्रफल बढ़ा सकती है, तो हाँ किसी भी राज्य का क्षेत्रफल बढ़ा घटा कुछ भी कर सकते हैं। तोड़ मरोड़ मतलब क्या होता है, घटा बढ़ा कुछ भी सकते हैं, तो वो तीन में तो ही आ जाएगा, वो तीन में आ जाता है। देखिए ठीक है, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, तो ये भी सही, ये भी सही। किसी भी राज्य के अंतर्गत स्वायत्त परिषद की स्थापना कर, किसी भी राज्य के अंतर्गत स्वायत्त परिषद की स्थापना नहीं, ये परिषद परिषद की स्थापना यहाँ नहीं है, ठीक है। ऑटोनोमस काउंसिल सिर्फ दो और तीन होगा, तो दो और तीन, ये देखिए सी वाला सही होगा। देखिए कितना सी ए पी एफ में आया है क्वेश्चन, कितना अच्छा क्वेश्चन। देखिए पिछला वाला कॉन्सेप्ट पढ़ें, ये देखिए क्वेश्चन हो गया। नेक्स्ट देखते हैं, अनुच्छेद एक में क्या कहता है बताइए। अनुच्छेद एक एक क्या कहता है, फेडरल है, यूनियन है, मतलब क्या है आपके हिसाब से बताइए। तो हमारा क्या है, अनुच्छेद एक यही कहता है कि जो आपका भारत जो है यूनियन ऑफ स्टेट है, राज्यों का संघ होगा, ठीक है। अगर कहे ये राज्यों का लिखा रहे कहीं समूह ना, तो समूह मत याद रखिएगा। कई बार पेपर में लिखा गया है कि राज्यों का समूह होगा, राज्यों का समूह, ये गलत होगा। राज्यों का समूह नहीं होता, राज्यों का संघ होता है। संघ मतलब आपको यहाँ से बाहर जाने का अधिकार नहीं है। अगर एक शामिल हो गए हैं तो यहाँ से आप टूट के बाहर नहीं जा सकते हैं, ठीक है।
और समूह क्या होता है? समूह जब होता है तो उसमें बाहर जा सकते हैं, मतलब वो समझौते में जो होगा कि हम अलग हो सकते हैं, समूह में ये होता है। लेकिन हमारा समूह नहीं है, ये संघ है। कोई भी राज्य संघ से पृथक नहीं हो सकता, उसका अधिकार ही नहीं है। तो ये यूनियन ऑफ स्टेट है, यूनियन ऑफ स्टेट है। फेडरल स्टेट है नहीं, संघात्मक ये अमेरिका वाला है, ये अपना नहीं है। ये यूनिटरी स्टेट एकात्मक नहीं है, रिपब्लिक स्टेट नहीं है। आप पूछेंगे ये यूनियन ऑफ स्टेट में कौन-कौन से आते हैं, ये भी आपको पता होना चाहिए। अब देखिए यहाँ पर पूरे स्टेट आते हैं, चाहे जो 28 राज्य हैं ये भी आते हैं। तो ये भी आपको क्वेश्चन पूछा जाता है कि कौन-कौन से आते हैं। तो जो 28 स्टेट हैं वो भी इसमें आते हैं। 8 जो यूटी हैं वो भी आपके ये हैं। संघ क्या कहेंगे, राज्यों का संघ थोड़ी होगा। यूटी क्या अमेरिका का थोड़ी है, यूटी भी भारत, भारत का ही है। तो ये 28 राज्य और 8 यूटी, और कौन होगा जो हमारा अभी पार्ट नहीं है। कोई कोई कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो हमारे पार्ट नहीं है, वो भी इसमें आएंगी, ठीक है। कुछ जैसे आपका पीओके मान लीजिए, अभी मान लीजिए ये है थोड़ा सा उस पर विवाद चल रहा है, या कुछ और एग्जांपल ले लीजिए, तो वो अभी पार्ट नहीं है लेकिन वो हमारे ही अंदर आएंगी, ठीक, इसी में आर्टिकल 1 में ही। तो अट्ठाईस आठ, अट्ठाईस स्टेट, आठ यूटी, और जो अभी भविष्य में आने वाली है, बलूचिस्तान मान लीजिए अपने में आने वाला है, वो भी इसी में आएगा, वो भी काउंट किया जाएगा राज्यों के संघ में, ठीक है। तो ये होता है, तो यूनियन ऑफ स्टेट होगा, राज्यों का संघ होगा। नेक्स्ट चलते हैं, which are the following, which article of the Indian constitution provide the India which is Bharat will be a union of state, ठीक है। भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद यह घोषणा करता है कि इंडिया जो कि भारत है राज्यों का एक संघ यूनियन होगा, ठीक है। प्लीज़ हम यहाँ पर हिंदी इंग्लिश जो जो आप डिमांड करते हैं आपके लिए लाते हैं, सिर्फ आप चैनल को सब्सक्राइब कर दिया करिए, लाइक कर दिया करिए। आप सब सब्सक्राइब लाइक ही नहीं करते हैं, ठीक है। आपके लिए देखिए आपने कहा था बाइलिंगुअल लाइए, हमने बाइलिंगुअल लाया आपके लिए, ठीक है। थोड़ा सा ये पीपीटी बनाने में हमको बाइलिंगुअल में थोड़ा सा प्रॉब्लम होती है, लेकिन हम बनाते हैं, ठीक है, आपके लिए। आप देखिए यहाँ पर क्या है, आर्टिकल 1 क्या कह रहे हैं, इंडिया जो कि भारत है राज्यों का संघ होगा, किस में दिया गया है, ये तो आर्टिकल 1 में ही दिया है। अभी हम बता रहे हैं कि आर्टिकल 1 में ही दिया गया है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। कितना सिंपल क्वेश्चन था। अब देखिए आर्टिकल 2 हम रिवीजन करते हैं। आर्टिकल 2 में क्या दिया गया है, जो भारत के अभी भाग नहीं है, मान लीजिए भारत के भाग नहीं, सिक्किम सिक्किम भारत का भाग नहीं था, लेकिन वो किसके थ्रू, आर्टिकल टू ए, सिक्किम के लिए एक टू, आर्टिकल टू और क्लॉज ए जोड़ा गया था इसके लिए स्पेशली। तो आर्टिकल टू जो भारत के नहीं है लेकिन भारत में प्रवेश करेंगे, ठीक है, या प्रवेश आएंगे, जो आ रहे हैं, जो आएंगे, वो जो आ चुके हैं, वो सब किस में होंगे, ये आर्टिकल दो में। और तीसरा क्या है, जो भारत में हैं पहले से लेकिन उनकी बाउंड्री को चेंज करके एक नया स्टेट बना दिया जाए तो वो आर्टिकल थ्री, बिहार का एक अलग स्टेट झारखंड बना दिया जाए तो आर्टिकल थ्री, उत्तर उत्तर प्रदेश का एक नया स्टेट आर्टिकल थ्री, ये आंध्र प्रदेश का एक नया स्टेट तेलंगाना आर्टिकल थ्री ये होगा, ठीक है। तो अभी सब इतना पढ़ें, ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट देखते हैं। भारतीय संविधान के निम्नलिखित अनुच्छेद में से कौन सा विधायन सत्ता का पूर्ण नियंत्रण लगाता है, ठीक है। इंग्लिश में क्या क्या कर रहा है, Indian constitution completely restrict legislative authority, ये कौन सा है, ठीक है। तो ये किसकी बात कर रहे हैं, सिर्फ चौदह की बात कर रहे हैं, आर्टिकल फोर्टीन की बात कर रहे हैं कि राज्य किसी व्यक्ति के विधि के समक्ष समानता उसके संरक्षण से वंचित नहीं, मतलब राज्य अगर चाहे कि किसी व्यक्ति के संरक्षण समानता के अधिकार से वंचित किया जाए तो वो नहीं कर सकता है, ठीक है। तो ये आर्टिकल फोर्टीन है, इसमें कोई वो नहीं है, ठीक है। चलते नहीं भारत के संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत निजता का अधिकार है, ठीक है, लिखा गया है राइट टू प्राइवेसी, ठीक है, सबकी प्राइवेसी है, आप मोबाइल में प्राइवेसी लगाते हैं, अपनी लाइफ में प्राइवेसी लगाते हैं, तो ये सब किसका पार्ट है, ठीक है। तो राइट राइट टू प्राइवेसी किसका पार्ट है ये बताइए। तो सिंपल एकदम क्वेश्चन, आर्टिकल 21 ये निजता का अधिकार भाग किस में है, ये भाग तीन में, जो फंडामेंटल राइट है ना, भाग तीन पार्ट तीन उसमें है ये आर्टिकल 21 राइट टू प्राइवेसी। अब देखिए which of the following not a correctly match, कौन सा करेक्टली मैच नहीं है, कर रहे हैं मानव के दुर्व्यापार और बालात श्रम पर रोक। यहाँ पर बहुत बच्चों को कन्फ्यूजन होता है कौन सा ये, मतलब इसमें दो इक्कीस तेईस या बाईस इसी में सब कुछ कंफ्यूज होता है। तो आज मैं कन्फ्यूजन आपको दूर करूंगा। अब देखिए कह रहे हैं मानव के दुर्व्यापार और बालात श्रम पर रोक, अनुच्छेद 21 लिखा गया, आर्टिकल ट्वेंटी वो आर्टिकल 24, ठीक है, ये लिखा गया है। और ये कह रहा है कानून निरोध के संरक्षण में अनुच्छेद आर्टिकल 22 लिखा गया है। क्या protection against unlawful detection detention, तो आर्टिकल 22 लिखा गया है। प्राथमिक शिक्षा का अधिकार आर्टिकल 21 ए लिखा गया है।
और ये क्या लिखा गया, लोक नियोजन में समानता आर्टिकल 16 लिखा गया है। लोक नियोजन मतलब सबकी, मतलब नौकरी वोकरी जिसकी तैयारी कर रहे हैं उसमें, तो वो आर्टिकल 16 का करा है। तो इसमें कौन सा गलत है? अब यहाँ पे लिखा गया मानव के दुर्व्यापार करें, मानव के दुर्व्यापार और बालात श्रम पर रोक, the curb human trafficking and force labour, ये आर्टिकल 24 नहीं होता है, ये आपका आर्टिकल 23 होता है। यहीं पर आप सब कंफ्यूज होते हैं कौन सा ये। अब देखिए, जब आपका कारखाना, याद रखिएगा, जब कारखाना आदि में बालकों के नियोजन का मतलब प्रतिषेध, मतलब उनको रोकने की बात करता है तो 24 होता है। ये क्या है, जब कारखानों में क्या होता है, कारखानों में बच्चों को, छोटे बच्चे को नियोजन पर प्रतिषेध होता है तो वो 24 होता है। लेकिन मानव दुर्व्यापार और बालात श्रम पर, मतलब फोर्स लेबर पर, तो फोर्स लेबर आप मतलब किस पे कहेंगे, फोर्स लेबर आप आर्टिकल 3 पे कहेंगे। जो फोर्स लेबर है 23, तो अगर फोर्स लेबर लिखा रहे, बालात श्रम, ठीक है, दोनों ही बालात श्रम, 24 भी आपका उसी से संबंधित है। कारखानों में जो बच्चे आपके वो होंगे तो वो भी 24 से ही संबंधित हैं, लगभग उसी से रहे। तो इसी दोनों में तभी लोग कंफ्यूज होते हैं कौन सा तीसरा होगा कौन सा चौथा होगा। जब आपका ये कहे कि ये बालात श्रम पर रोक, ये force labour, human trafficking and बालात श्रम, तो आर्टिकल 23 होगा। और जब कारखाना की बात करें, कारखाना की आर्टिकल 24 होगा। ठीक है, अभी कोई ट्रिक बता दूंगा, याद कर लीजिएगा। कानून निरोध के संरक्षण में, तो ये आपका एकदम सही है। प्रोटेक्शन अगेंस्ट अनलॉफुल डिटेंशन, ये आर्टिकल 22 है। राइट टू प्राइमरी एजुकेशन, ये आर्टिकल 21 ए है। वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट, बार बार ये आपसे पूछता है। आर्टिकल 21 ए क्या है, तो राइट टू प्राइमरी एजुकेशन। अब यहाँ देखिए, equality in public employment article 16 है, ठीक है, लोक नियोजन में समानता आर्टिकल 16 है। तो आप यहाँ क्या याद करेंगे, अगर 23 दिया रहे तो मानव के दुर्व्यापार और बालात श्रम, ह्यूमन ट्रैफिकिंग, ट्रैफिकिंग, ठीक है, याद रखिएगा 23 है। अगर कारखाने की बात आ जाएगी तो कारखाने में 24 आ जाएगा। कैसे याद करेंगे, कभी भी हमेशा कारखाना ऐसा लिखा जाता है, कारखाना, तो कारखाना में कितने अक्षर होते हैं, ये दो ये और दो ये, चार अक्षर होते हैं, तो कारखाना में 24 में 4 हो जाएगा, 4 लगा 24 में 4, कुछ भी थोड़ा सा अगर हिंट मिल जाएगा तो आप वहाँ पे कर देंगे, ठीक है। कारखाना आ जाए तो कहीं पे तो वो 24 लगाएंगे। और ह्यूमन ट्रैफिकिंग आ जाए, ये कर टू कर्व, ये ह्यूमन ट्रैफिकिंग फोर्स लेबर, ये आपका 23 हो जाएगा, ठीक है। और ये तो जानते ही होंगे protection against unlawful detention article 22, ठीक है। चलते हैं, अभी सब कुछ याद हो जाएगा, टेंशन। भारतीय संविधान में छुआछूत का उन्मूलन किससे संबंधित है? तो ये तो एकदम सिंपल क्वेश्चन है। छुआछूत का कौन सा है? आर्टिकल 17। तो आर्टिकल 17 ये छुआछूत से संबंधित है। एक क्वेश्चन और ये भी पूछा जाता है कि इसको आर्टिकल 17 को और किस नाम से जाना जाता है, ये भी कई बार पूछा गया है। तो ये याद रखिएगा उन्नीस सौ पचास नागरिक अधिकार संरक्षण अधिनियम 1955, तो याद रखिएगा 1959 नागरिक, लिख देता हूँ, नागरिक अधिकार का संरक्षण संरक्षण अधिनियम अधिनियम 1955 के नाम से जाना जाता है। कौन सा? यही आर्टिकल 17 को, ठीक है, अस्पृश्यता उन्मूलन का है, ठीक है। चलते हैं, नहीं देखते हैं कितनी बार देखे आया है, हर बार क्वेश्चन आया है। अब देखिए, भारतीय संविधान के प्रावधानों में प्रयुक्त समाजवाद सबको निम्नलिखित अनुच्छेद अनुच्छेदों के साथ मिलकर पढ़ने से सर्वोच्च न्यायालय को समान कार्य के लिए समान वेतन का मौलिक अधिकार परिभाषित करने की शक्ति प्राप्त हुई है। तो बताइए, क्या कह रहे हैं इसमें सिर्फ कुछ चीज़ें पर जब बढ़ा रहे तो कुछ चीज़ें पढ़ा करिए। यहाँ लिखा गया समान कार्य के लिए समान वेतन का मौलिक अधिकार, ये कहाँ पर आपका दिया गया है समान कार्य के लिए? ये तो हमको डीपीएसपी में लिखा गया है, लेकिन यहाँ पे कहाँ दिया गया है समान कार्य के लिए समान वेतन? तो याद रखिएगा वो 14 एंड 16 है, आर्टिकल 14 और 16 है, ठीक है। लेकिन अगर डीपीएसपी में देखते हैं तो वो आर्टिकल 39 डी है, ठीक है, इस उसके परिप्रेक्ष्य में दिया जाता है, ठीक है। तो ये अगर इसको, ये 39 डी को ये कह रहा है, इसको एक्सप्लेन करने के लिए आपको इसको दोनों को मिलाकर पढ़ना पड़ेगा। 14 और 16, आर्टिकल 14 और 16 अगर पढ़ेंगे तो दोनों जानते हैं किसका आपका देता है, उस समान कार्य के लिए समान वेतन, समान कार्य के लिए समान वेतन 14 और 16। सिर्फ अगर 14 कहेंगे तो गलत हो जाएगा, 16 करेंगे तब भी गलत हो जाएगा, दोनों लाना पड़ेगा, 14 और 16 दोनों लाएंगे तब बोलेंगे समान कार्य के लिए समान वेतन। किसके परिप्रेक्ष्य में? जो डीपीएसपी में 39 डी दिया गया है, 39 डी, ठीक है, इसको याद रखिएगा। चलते हैं नेक्स्ट देखते हैं।
अब देखिए ये क्वेश्चन देखते हैं, उपाधियों का निषेध, धार्मिक मामलों का प्रबंधन, अल्पसंख्यकों की भाषा का संरक्षण, शिक्षा का अधिकार। काफ़ी अच्छे क्वेश्चन है, इसमें देखते हैं कौन कौन सा आपका सही है। अब देखिए उपाधियों का ये अंत तो, तो आप जानते ही होंगे किसमें है, अट्ठारह में है। ए का तीसरा कहीं है, ए का तीसरा ये भी काट दीजिए और ये भी काट दीजिए, बचा दो। पेपर में ऐसे ही किया करिए। अब देखिए बी ओ दो हज़ार उन्नीस में आया है, धार्मिक मामलों के प्रबंधन की स्वतंत्रता। धार्मिक मामलों के प्रबंधन की स्वतंत्रता कौन है, छब्बीस ही है ना, तो छब्बीस है ना धार्मिक मामलों का, तो ये कहाँ जाएगा, छब्बीस जाएगा, याद रखिए छब्बीस। अल्पसंख्यकों की भाषा का संरक्षण, तो ये कौन जाएगा, उनतीस जाएगा। तो अल्पसंख्यक की दो बात कर, दो आर्टिकल उनतीस तीस, ठीक है। तो ये अल्पसंख्यकों की भाषा का संरक्षण, राइट टू और शिक्षा का अधिकार, तो इक्कीस ये इक्कीस अभी हम बताए थे, तो याद रखिएगा। इसमें डी का दूसरा, डी का दूसरा, ये देखिए ये आपका सही हो जाएगा, ठीक है। अगर उपाधि कहे तो अट्ठारह हो जाएगा। धार्मिक मामला सिंपल क्वेश्चन है, ज़्यादा टाइम नहीं लगाएंगे। ये अल्पसंख्यकों की भाषा कहे कि तो अल्पसंख्यकों की भाषा आर्टिकल ट्वेंटी नाइन, ठीक। अल्पसंख्यकों की भाषा का संरक्षण आर्टिकल ट्वेंटी नाइन, शिक्षा इक्कीस से तो जानते ही हैं। अब देखिए अस्पृश्यता अभी हम पढ़ के आए हैं, कौन सुमेलित नहीं है तो सुमेलित है। क्या protest against arrest and detention, तो डिटेंशन हम कहाँ वर्ड पढ़े हैं, डिटेंशन गिरफ्तारी और निरोध के विरुद्ध संरक्षण, डिटेंशन हम पढ़े हैं, डिटेंशन हम ट्वेंटी टू पढ़े थे। डिटेंशन तो डिटेंशन अगर कहीं पूछे गिरफ्तारी और निरोध के विरुद्ध संरक्षण, आर्टिकल ट्वेंटी टू हम पढ़े हैं। फ्रीडम टू रिलीजन, धर्म की स्वतंत्रता पच्चीस है। पीछे क्या देखा रहे थे, पीछे देखते हैं, यहाँ पे लिखा है धार्मिक मामलों के प्रबंधन की स्वतंत्रता। अगर मैनेजमेंट हो जाएगा, freedom of to manage religious affair, तो मैनेजमेंट की बात ट्वेंटी सिक्स में करेगा, ठीक है, ट्वेंटी सिक्स में करेगा। और यहाँ कह रहा है धर्म की फ्रीडम ऑफ रिलीजन, तो ये पच्चीस करेगा, ठीक है, पच्चीस बहुत बार पूछा जाता है। अल्पसंख्यकों के हितों का संरक्षण करेगा, उनतीस तीस यही है। अल्पसंख्यक के हितों का संरक्षण कौन सा करेगा, आपका उनतीस है। तो सब कुछ सही है, ये आपका डिटेंशन वाला गलत है, बी वाला, ठीक है। गिरफ्तारी एवं निरोध के विरुद्ध संरक्षण आर्टिकल बाईस है, ठीक, ट्वेंटी टू है, ठीक है, याद रखिएगा। चलते हैं अब, अब एक ठीक और याद, याद रखिएगा ये वाला बालात श्रम और मानव दुर्व्यापार, थोड़ा रिवीजन करते हैं। बालात ये था ना, बालात सर ह्यूमन ट्रैफिकिंग वही वाला था, तो बालात श्रम व मानव ये कौन सा था, आर्टिकल ट्वेंटी थ्री था। अगर आपसे पूछे कारखाना वाला, कारखाना में कारखाना, कारखाना में चार अक्षर होते हैं तो चार लास्ट में किसमें होता है, चौबीस में होता है। ऐसे याद करें, कारखानों में बच्चों के तो चौबीस होता है। ये गिरफ्तारी एवं निरोध के विरुद्ध ये बाईस होता है, तो बाईस तेईस चौबीस तीनों याद हो गया, बाईस तेईस चौबीस। और पच्चीस क्या था, पच्चीस था धर्म की, मतलब धर्म की स्वतंत्रता, फ्रीडम ऑफ रिलीजन। छब्बीस क्या था, उसी जो आपका रिलीजन है उसके मैनेजमेंट से संबंधित है, ठीक है। छब्बीस क्या है, रिलीज रिलीजन के मैनेजमेंट से संबंधित है। आर ओ आर ओ दो हज़ार सोलह में क्वेश्चन आया था। यहाँ पर भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद बच्चों के शोषण के विरुद्ध मौलिक अधिकार से संबंधित है? बच्चों के शोषण के विरुद्ध मौलिक अधिकार से संबंधित है, तो इसमें क्या बताएंगे, आर्टिकल 23 बताएंगे या आर्टिकल 24 बताएंगे? ये भी अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है। कुछ कुछ क्वेश्चन होते हैं जो थोड़ा से घुमाने वाले होते हैं, ठीक है, तो उसमें कौन सा बताएंगे। अब देखिए, जैसे हम आर्टिकल टू थ्री में कंफ्यूज होते हैं, वैसे यहाँ भी कंफ्यूज किया है। क्या ये आपका आर्टिकल 23 कहेगा या 24 कहेगा? अब देखिए 23 और 24 में अंतर क्या था, यहाँ 23 जो था वहाँ क्या कह रहा था, मानव के दुर्व्यापार और बेगार, बेगार मतलब क्या, बेगार अगर शब्द आ जाए तो बेगार मतलब आपको काम करवा ले रहे हैं, पैसा नहीं दे रहे हैं, ठीक है, बेगार वही होगा। तो और बालात श्रम मतलब जो छोटे बच्चे होते हैं उनका बाल, तो आर्टिकल 23 में भी यही हो रहा है, बेगार बालात श्रम, छोटे बच्चों का शोषण किया जा रहा है, उनको काम करवाया जा रहा है, ह्यूमन ट्रैफिक, मानव दुर्व्यापार, तो ये सब क्या उसमें भी आ जाएगा। और आर्टिकल 24 क्या कह रहा है, ये स्पेशली कह रहा है, तो यही आप लगवाएं लगाएंगे, कौन से, यही 24, ये सॉरी, ये आपका डी ही लगवाएं लगाएंगे यहाँ पर। क्यों लगाएंगे, क्योंकि यहाँ पर कह रहा है जो कारखाना होता है, कारखाना वहाँ पर आपको दिया रहेगा, कारखाना में चौदह वर्ष से कम आयु के बालक को, चाहे जो जो चौदह वर्ष से जो इस, जिसकी उम्र कम होगी उसको कारखाना में मतलब काम नहीं करना है, ठीक है। वो अगर करवाता है कोई तो वो उस पर दंडात्मक कार्रवाई की जाएगी, ठीक है। तो इसमें क्या होगा आपका 24 में कारखाने में ज़बरदस्ती चौदह वर्ष से नीचे बच्चों को नियोजित नहीं किया जा सकता। तो यही है वृद्ध मौलिक अधिकार से संबंधित है। चौबीस लगा दीजिए, ठीक है, दोनों कंफ्यूज थे लेकिन चौबीस लगाइए, ज़्यादा सही है। ये सिर्फ बच्चों के लिए ही दिया गया है और ये सभी के लिए दिया गया था, इसमें बच्चे भी शामिल थे, लेकिन अगर सिर्फ बच्चों के लिए दिया गया है तो ये आर्टिकल 24। भारत के संविधान के अंतर्गत कौन सा आर्टिकल कारखानों में बच्चों के लिए, अब देखिए कारखाना आ गया तो कारखाना हमेशा तेईस चौबीस इसी बाईस में कंफ्यूज होंगे, तो यहाँ पर चार है, चार है, चार लगा दीजिए, दो लिख दीजिए, बस चार अक्षर है, चार है, क्योंकि ये कारखाना पेपर में आपको दिया ही रहेगा। वर्किंग फैक्ट्री, फैक्ट्री जो है तो ये दो और चार, कहाँ पे दो और चार, देखिए कितना सिंपल क्वेश्चन बन गया।
ये वाला क्वेश्चन देखते हैं, ये बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। कह रहे हैं भा-, भारतीय संविधान के किस आर्टिकल में भाषण और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता। अब देखिए ये आर्टिकल 19 है, 19 के बारे में कुछ देख लेते हैं क्योंकि 19 के अंदर से कई क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो 19 आर्टिकल 19 में 6 आपके क्लॉज दिए गए हैं। तो आर्टिकल 19 में 6 जो आपके पार्ट्स हैं, पहला क्या है, 19 एक क्या है, देखिए 19 एक यही है आपके भाषण और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता, मतलब वाक और अभिव्यक्ति, कहीं भी बोलने प्रेस इसी में आता है, जो प्रेस और सब होता है। तो ये क्या होता है, वाक और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता, वाक और अभिव्यक्ति की, अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता। दूसरा क्या है, सभा करने का, अगर सभा करने की स्वतंत्रता। तीसरा क्या है, संगठन बनाने की स्वतंत्रता, संगठन बनाने की स्वतंत्रता, अभी याद भी करवा देंगे। चौथा क्या है, संगठन हो गया। चौथा क्या रखेंगे, संचरण, मतलब भ्रमण करने की, कहीं भी भ्रमण भी भ्रमण करने की स्वतंत्रता। पांचवा क्या है, निवास करने की स्वतंत्रता। छठवां क्या है, पेशा करने की स्वतंत्रता, पेशा करने की स्वतंत्रता। अब देखिए कैसे याद करेंगे, उन्नीस एक क्या कहेंगे, वाक और, पहले अपनी आप बातों को कहीं पे जाएंगे, पहले अपनी बातों को रखेंगे, तो वाक और अभिव्यक्ति पूछता है प्रेस की स्वतंत्रता कहाँ पे है, तो यहीं पे है, तो ये, ये पहला वाला हो गया। सभा करने की स्वतंत्रता, जैसे आपका शांतिपूर्वक कहीं भी आप सभा कर सकते हैं, जैसे जंतर मंतर पे सब लोग जाते नहीं शांतिपूर्वक धरना दे, देते हैं, सॉरी, तो वहाँ पर क्या होता है, आपको स्वतंत्रता है ना, कहीं भी मतलब शांतिपूर्वक आप धरना कर सकते हैं, ये आपका फंडामेंटल राइट है। तो दूसरा भी सही है। संगठन बनाने की स्वतंत्रता है आपको, ठीक है, कि 10 20 लोग 50 60 लोग जितने भी मिलकर आप संगठन बना सकते हैं, ठीक, उसमें आपको गवर्नमेंट या कोई भी कानून नहीं रोकेगा, कुछ भी कोई भी संगठन आप बना सकते हैं, बट किसी मतलब ऐसा संगठन मत बनाइए जो आपके फंडा किसी के फंडामेंटल राइट को या देश की छत को पहुंचाए, तो वो संगठन बैन है। लेकिन स्वच्छ, स्वच्छ तरीके से अच्छे संगठन बनाने का सबको अधिकार है। भ्रमण करने की स्वतंत्रता। अब देखिए आप कश्मीर में रहते हैं, कन्याकुमारी जाना चाहते हैं, आप जाइए, ये आपका फंडामेंटल राइट है। अब आपको कस-, कश्मीर पसंद आ, वो कन्याकुमारी पसंद आ गया, अब मतलब कश्मीर से कन्याकुमारी गए, कन्याकुमारी में अच्छे मतलब दृश्य देखें, कहें अच्छा यहाँ पर माहौल अच्छा है, मतलब पढ़ने लिखने का, चलते हैं यहीं बसते हैं। तो आप क्या करेंगे, वहाँ पर जाएंगे कश्मीर में, वहाँ निवास कर लें, वो कन्याकुमारी में जाएंगे, वहाँ निवास करेंगे। फिर निवास करेंगे तो वहाँ पेशा भी करेंगे कुछ, ठीक है। तो आप अपना कुछ मतलब अपना खर्चा वर्चा चलाने के लिए क्या करेंगे, कुछ अपना व्यापार व्यापार तो करेंगे ही, तो ये भी इसमें भी दिया गया है। तो वाक और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता, सभा करने की, संगठन बनाइए, भ्रमण करिए कश्मीर से कन्याकुमारी तक, निवास जाइए कर लीजिए कन्याकुमारी में, और व्यापार भी कर लीजिए वहीं पे, ठीक है। तो ये 19 बता रहा है। नेक्स्ट देखते हैं, भारतीय संविधान स्पष्ट रूप से प्रेस की स्वतंत्रता की व्यवस्था नहीं करता है, परंतु यह स्वतंत्रता अंतर्निहित है। वही तो हम कह रहे हैं, अभी पीछे हम क्या बताएं कि इसी आर्टिकल 19 में कहीं दिया गया यहाँ प्रेस की व्यवस्था, प्रेस की तो कहीं दिया नहीं गया है, लेकिन इसमें अंतर्निहित है, किसमें, 19(1, ठीक है, याद रखिएगा 19(1 मतलब 19(1 या ए में, ठीक है, 19(1 में आपका आ में है, 19(1 ही में तो एक ही में तो है, तो यहाँ वाक और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता है, उसी में तो प्रेस आ जाता है। स्पष्ट रूप से तो नहीं कहा गया है, लेकिन यही इसमें कहने का मतलब है कि यही है। तो 19(1 प्रेस की स्वतंत्रता आ जाए तो 19(1 लगाइएगा, ठीक है, ठीक, 19(1 ए लगाइएगा, ठीक है। Press, freedom of press, freedom of press very most important है। अब देखिए, संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत शिक्षण संस्थाओं में गैर सरकारी व गैर अनुदान प्राप्त भी सम्मिलित है, अन्य पिछड़ों और अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति हेतु आरक्षण की सुविधा प्रदान की गई है। तो इसकी आप मूवी भी इसमें देख चुके हैं, ठीक, आर्टिकल 15, तो आर्टिकल 15 ये सब कहता है, ठीक है, याद रखिएगा आर्टिकल 15 वेरी मोस्ट इम्पोर्टेंट है। थोड़ा सा इसमें और देख लीजिए तो हो सकता कभी पूछ ले। ये देखिए, वैसे ज़रूरी नहीं है, देख लीजिए। देखिए इसमें ये भी पूछा जाता है कि ये आपका, क्योंकि पंद्रह पाँच है, इसका मतलब जोड़ा गया है। अगर पाँच लिख रहा क्लॉज मतलब जोड़ा गया है, तो किस के द्वारा जोड़ा गया है, तो 2005 में, याद रखिएगा 2005 में 93वें संविधान संशोधन कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट के द्वारा ये जोड़ा गया, ठीक है, याद रखिएगा, हो सकता है कभी पूछ ले, इसलिए हम बता दिए। चलते नेक्स्ट देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद 21 के दायरे में नहीं आता। यहाँ पर कह रहा है एक चिकित्सीय द्वारा घायल को चिकित्सा सहायता, ये भी सही है आपका। कार्यस्थल पर महिलाओं का लैंगिक उत्पीड़न, मतलब ये, तो ये आपका, ये भी आपका सही है, ठीक है। कौन सा नहीं आता है वो बताते हैं अभी। पानी की गुणवत्ता को दूषित करना, ये भी आपका अनुच्छेद 21, ठीक है। लेकिन कैपिटल मृत्युदंड, ये आपका आर्टिकल 21 के दायरे में नहीं आता है।
ठीक है, तो आपको क्या कहिए, गुणवत्तापूर्ण पानी चाहिए, ये आपका फंडामेंटल राइट है, आर्टिकल 21 में दिया गया है। और कार्यस्थल पर महिलाओं का लैंगिक उत्पीड़न नहीं होना चाहिए, ठीक है, वो महिला उनका उनका फंडामेंटल राइट है कि हमें अब सुरक्षित मतलब वो कार्यस्थल प्रोवाइड किया जाए। अब देखिए, अब ये भी पूछ सकता है कि ये सब किस में है, तो याद रखिएगा ये मामला हुआ था विशाखा मामले में, ये सब एक्सप्लेन किया गया चौदह उन्नीस इक्कीस में, ठीक है, कार्यस्थल वाला। और देखिए, एक चिकित्सा द्वारा घायल को चिकित्सा सहायता प्राप्त करना, ये भी आप उसका फंडामेंटल राइट है। तो ये मृत्युदंड नहीं है, याद रखिएगा। यूपीपीसीएस प्री 2017 में क्वेश्चन आया है। लिखा गया अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति को किस अनुच्छेद के अंतर्गत मौलिक सामाजिक आर्थिक राजनीतिक संस्कृत अधिकार दिया गया है? किसको कर रहे हैं? अनुसूचित जनजाति अनुसूचित जाति को। तो ये बताइए किसका सांस्कृतिक अधिकार दिया गया, तो वो याद रखिएगा कौन सा, आर्टिकल 17, ठीक है। तो आप कहेंगे यहाँ तो सर दिया गया रहता है कि अस्पृश्यता का अंत, लेकिन जब उसका अंत होगा तभी तो ये इनके मतलब मौलिक सामाजिक आर्थिक और राजनीतिक संस्कृति अधिकार मिलेगा, ठीक है। जब उनका छुआछूत ही होगा, आ, वो मतलब वो अलग ही रहेंगे तो उनको कहाँ पे ये अधिकार मिलेगा, ठीक है। तो ये आर्टिकल 17 ही है। और ये 20 क्या है, तो अपराधों के लिए दोष सिद्ध के संबंध में संरक्षण। तो यहाँ लिख देता हूँ, यहाँ अपराधों के लिए दोष सिद्ध के संबंध में संरक्षण, संबंध में संरक्षण, ये किसका है, आर्टिकल 20। ये उपाधियों का अंत हो। 19 है, 19 क्या, वाक और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता और कुछ और अधिकार दिए गए हैं, छेद दिए गए हैं। वाक और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता दिया गया था, संगठन बनाने का, भ्रमण करने का, बसने का, कहीं व्यापार करने का, इसी में दिया गया है। प्रेस की स्वतंत्रता 19 में ही सब दिया गया है, ठीक है। प्लीज़ जो लोग नए होंगे प्लीज़ लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए चैनल को। आपके लिए देखिए प्रॉपर वीडियो आता रहता है, ठीक है। भारतीय संविधान के अनुच्छेद 25 में प्रयुक्त हिंदू शब्द, अब देखिए हिंदू की बात कर रहे हैं यहाँ पर, किसकी बात कर रहे हैं, हिंदू शब्द निम्नलिखित में से किस एक को सम्मिलित नहीं करता है? कौन सा जो हिंदू शब्द को मतलब निम्नलिखित में किस एक को सम्मिलित नहीं करता है? तो हिंदू में कौन कौन से आते हैं पहले ये भी आप जानिए। हिंदू में कौन कौन से आते हैं, सिख भी आते हैं, ठीक है, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। सिख भी आते हैं, पीसीएस मेंस में भी आया है ये। सिख आते हैं, जैन आते हैं, बौद्ध आते हैं, ठीक है। अगर हिंदू शब्द का मतलब ब्रॉड विस्तृत अध्ययन किया जाए तो बौद्ध है, हाँ, जैन है, हाँ, सिख हैं, हाँ, पारसी यहाँ नहीं आते हैं, ठीक है। हिंदू मतलब हिंदू में पारसी नहीं आते हैं, ठीक है, इतना याद रखिएगा। नेक्स्ट देखते हैं, सिटीजन, अब देखिए, और ये विधि के समक्ष समता संघ और नाम का अधीनस्थ क्षेत्र अल्पसंख्यकों के वर्गों का हित। अब देखिए अल्पसंख्यक आ गया तो अभी पीछे पढ़ के आ रहे हैं, उनतीस तीस अल्पसंख्यक के लिए ही बनाया गया है। अब देखिए सिटीजन हमेशा कैसे याद रखेंगे, ये देखिए लिखा गया है नागरिकता, ठीक है। अब ये अभी ये लिखा गया नागरिकता और इसको इंग्लिश में लिख दीजिए सिटीजनशिप, इंग्लिश में लिख दिए। इसमें कितने अक्षर हैं, एक दो तीन चार पाँच, पाँच अक्षर है, यहाँ पाँच लिख दीजिए। इसमें पूरा पढ़ेंगे कितने अक्षर है, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह, ग्यारह अक्षर हैं। कितना हो गया, पाँच से ग्यारह। रीजनिंग यहाँ लगाइए बस। अगर आपको पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए। तो पाँच से ग्यारह नागरिकता के लिए गया है, तो आर्टिकल कौन आएगा यहाँ पर, सिटीजनशिप। तो पाँच से स्टार्टिंग हो रहा है तो यहाँ पाँच लिख दीजिए, पाँच। अल्पसंख्यक हो गया, ये देखिए संघ का नाम और अधीनस्थ, ये तो इसी का विधि के समस्त चौदह, कितना सिंपल क्वेश्चन है, ठीक है। मानव दुर्व्यापार और बालात् श्रम पर फोर्स लेबर, फोर्स लेबर किस, तो फोर्स लेबर किससे सुबह तेईस से सही है, चौबीस से क्या है, चौबीस से, चौबीस से आपका चार आ रहा है ना, कारखाना लिख दीजिए, कारखाना। अब जब कारखाना पकड़ लिए तो आपको आगे पढ़ ही लेंगे कि कारखानों में बच्चों को मतलब चौदह वर्ष से जो कम बच्चे होंगे उनके प्रवेश मतलब उनके नियोजन पर प्रतिषेध है, मतलब ठीक है। तो ये हो जाएगा तेईस और चौबीस, जब तेईस पढ़िए चौबीस पढ़िए। अब देखिए protection of interest of minority, अल्पसंख्यकों के हितों का संरक्षण, अल्पसंख्यक कभी भी आ जाए तो उनतीस तीस यही होता है। रेमेडीज ऑफ एनफोर्समेंट और राइट, आर्टिकल बत्तीस, ठीक है। इसमें भीमराव अंबेडकर जी ने संविधान मतलब जो आर्टिकल मतलब सभी की आत्मा इसमें ही कहा था कि यही आपकी आत्मा है पूरे पूरे संविधान की, ठीक है। तो आर्टिकल ट्वेंटी वन, अब ये हो गया राइट टू माइनॉरिटी, तो उनतीस और तीस जो होता है यही है, इकतीस नहीं है, तो याद रखिएगा इकतीस नहीं है, पहले ये संपत्ति पर था तो ये वाला गलत है, ठीक है। तो डी वाला आपका गलत है। अब क्या था, संपत्ति था, तो संपत्ति को हटा दिया गया कौन से संविधान संशोधन द्वारा, याद रखिएगा फोर्टी फोर संविधान संशोधन द्वारा, कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट के द्वारा इसको हटा दिया गया। फोर्टी टू फोर मतलब उन्नीस सौ अठहत्तर, चार चार आठ लास्ट में आता है, ऐसे याद करिए। तो चौहत्तर चौवालीसवें कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट उन्नीस सौ अठहत्तर द्वारा इसको हटा दिया गया, इसको एक आर्टिकल में कन्वर्ट कर दिया गया। कौन से, सिंपल सिर्फ साधारण आर्टिकल में तीन सौ ए या का कुछ भी कहिए।
ठीक है, तो चौवालीसवें कॉन्स्टिट्यूशन उन्नीस सौ अठहत्तर में इसको हटा दिया गया, राइट, मतलब इकतीस वाला जो था संपत्ति का अधिकार, ठीक है। और ये जो शिक्षा और स्थापना ये सब ये तीसरा है, तीसवां है, ठीक है, ये तीस के अंतर्गत आता है, आर्टिकल तीस के अंतर्गत, ठीक है। तो I hope आपको समझ में आ गया होगा। उनतीस तीस में अलग समझिएगा, नहीं तो उनतीस तीस यहाँ लिखा गया अल्पसंख्यकों के वर्गों के हितों का संरक्षण, तो ये उनतीस है। अगर वहाँ कह रहे हैं शिक्षा संस्थाओं की स्थापना, मतलब जैसे अल्पसंख्यक हैं मदरसा स्थापित किए, तो वो किसके अकॉर्डिंग है, आर्टिकल थर्टी के अकॉर्डिंग उनका राइट है, ठीक है, आर्टिकल थर्टी के अनुसार वो स्थापित करेंगे। लेकिन वर्गों के उनके हितों का संरक्षण उनतीस है, उनतीस थोड़ा ज़्यादा ब्रॉड है, ये एकदम वो मतलब शिक्षा उच्छा से इनके रिलेटेड है, ठीक है। तीस, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में विधि के सम्यक प्रक्रिया सिद्धांत को शामिल किया गया है? विधि के सम्मुख प्रक्रिया सिद्धांत में किस को शामिल किया गया है, किसमें? तो ये इक्कीस में शामिल किया गया है, ठीक है। इसमें क्या होता है, जैसे किसी व्यक्ति को उसके प्राण, दैहिक स्वतंत्रता ये से विधि द्वारा स्थापित जितने प्रक्रिया होंगे उससे वंचित नहीं किया जाएगा, ठीक है, मतलब उसकी मूलभूत आवश्यकताओं को पूरा करेंगे। इक्कीस है, यही है, ठीक है, आर्टिकल ट्वेंटी वन। अब यहाँ देखिए आर्टिकल पंद्रह, बीस, पच्चीस और बत्तीस, ये सब बताइए, मिलान कीजिए कौन सा आपका सही है। आर्टिकल पंद्रह क्या है, बीस क्या है, पच्चीस क्या है, पच्चीस कहीं धर्म है तो हाँ देखिए पच्चीस का धर्म आ गया, तो सी का पहला, सी का पहला कहीं है तो ये देखिए यहाँ भी है, यहाँ भी है, ये भी कट गया, ये भी कट गया आपका। अब देखिए ये आर्टिकल बत्तीस, तो बत्तीस क्या है, तो ये कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडी, संवैधानिक उपचार, तो ये आपका डी का दूसरा, तो डी का दूसरा कहीं है, यहाँ भी है, यहाँ भी है, अभी भी नहीं मिला हमको। अब देखिए पंद्रह क्या है, तो पंद्रह का रहे हैं प्रोविजन ऑफ डिस्क्रिमिनेशन, भेदभाव की मनाही बंदी के विरुद्ध, तो पंद्रह तो मूवी आर्टिकल पंद्रह बनी है, तो भेदभाव की मनाही, ठीक है, प्रोविजन ऑफ डिस्क्रिमिनेशन पंद्रह हो गया। बीस क्या हो गया, बंदी के विरुद्ध सुरक्षा, प्रोटेक्शन अगेंस्ट कन्विक्शन, ठीक है, तो ये आपका कौन सा हो जाएगा, बी का चौथा, बी का चौथा, तो ये सी वाला सही हो जाएगा, ठीक है। तो चलते हैं नेक्स्ट, चलते हैं, देखते हैं क्या कर रहा है। राइट टू इक्वलिटी, समानता का अधिकार, संपत्ति का राइट टू प्रॉपर्टी, संविधान के 25 का संबंध किससे है, आर्टिकल 25 का संबंध किससे है ये बता रहा है, तो धर्म की स्वतंत्रता से है, तो रिलीजियस फ्रीडम से, धर्म की स्वतंत्रता से ये है, याद रखिएगा। नेक्स्ट देखते हैं, सिंपल क्वेश्चन था, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद व्यक्ति की विदेश यात्रा के अधिकार का संरक्षण प्रदान करता है। जैसे ये वीडियो कई लोग दूसरे दिन भी देखते हैं, तीसरे दिन, तो नीचे दूसरा भी पार्ट पड़ा होगा वो आर्टिकल का, तो उसको जाके देख लीजिए करिए, ठीक है। तो अभी ये है, और जो दूसरा पार्ट है आर्टिकल, ये तो सब सिंपल ही है, हमेशा बार बार पढ़ते हैं, लेकिन जो इसका दूसरा पार्ट है वो आपका थोड़ा सा टफ उसमें आर्टिकल है, ठीक है, वो आप पढ़ लेंगे तो आपका आर्टिकल नहीं भूलेगा। कौन? विदेश यात्रा लिखा गया है, तो विदेश यात्रा के अधिकार का संरक्षण प्रदान करता है। तो ये कौन सा आपका आर्टिकल है? तो आर्टिकल 21 बहुत इंपॉर्टेंट है, पीसीएस में भी पूछा गया है कि विदेश यात्रा के अधिकार का संरक्षण किस में है, प्रदान करता है। तो आर्टिकल 21 में विदेश यात्रा का प्रदान करता है। तो आर्टिकल 21 के विषय में कुछ देख लेते हैं, क्योंकि बार बार यहाँ से पूछा जाता है। यहाँ पूछा जाता है चौदह वर्ष से जो कम उम्र के बालक होंगे उनको निःशुल्क शिक्षा। तो चौदह वर्ष से वर्ष से जो कम बालक होंगे, जैसे आपके घर में कोई बालक होगा जो चौदह साल से कम होगा, उसको कहीं भी भेजिए, किसी भी स्कूल में भेजिए, उसको क्या पैसा नहीं लगेगा, ठीक है। लेकिन सब लोग लेते हैं, जो सरकारी संस्था होंगे उसमें नहीं लगेगा, लेकिन और सब तो लेते ही हैं, ठीक है। तो चौदह वर्ष से कम उनको निःशुल्क शिक्षा का अधिकार होगा, उसको निःशुल्क कानूनी सहायता का। तो निःशुल्क निःशुल्क इस किस में कह रहा है, तो निःशुल्क कानूनी सहायता का, कानूनी सहायता का अधिकार होगा। अब यहाँ पे एक और का देर से फांसी देने के विरुद्ध, मान लीजिए किसी व्यक्ति को फांसी की सज़ा हुई तो उसको लटका दिए हैं कि आप आज नहीं कल, कल नहीं एक साल बाद आपकी फांसी होगी, तो उस पर भी वो उसका अधिकार होगा, नहीं हमको आज ही फांसी दीजिए, ठीक है, अभी दीजिए, तो ये होगा निःशुल्क फांसी। ये भी कभी पूछा जाता है। शयन का अधिकार, ध्वनि से मुक्त का अधिकार, मतलब जो ध्वनि वनी आता है ये सबसे भी, तो इसी आर्टिकल 21 में ही दिया गया है, ठीक है। ध्वनि मतलब ध्वनि प्रदूषण से है, तो उससे भी मुक्ति का अधिकार है। संविधान के किस अनुच्छेद द्वारा सिखों द्वारा कृपाण धारण करना स्वतंत्रता का, धार्मिक स्वतंत्रता का अंग माना गया है? तो बताइए धार्मिक स्वतंत्रता का अंग किस में माना गया है? तो आर्टिकल 25, तो राइट टू फ्रीडम या ये 25 तो है ना, तो राइट टू फ्रीडम इसी में माना गया है। नेक्स्ट देखते हैं, संविधान का कौन सा अनुच्छेद दोष सिद्ध के विरुद्ध अभियुक्तों को दोहरे दंड एवं स्व अभिशंसन से संरक्षण प्रदान करता है? तो ये कौन सा आपका अनुच्छेद है? करें दोहरे दंड एवं स्व अभिशंसन। एक बार इस इंग्लिश देखें, constitution provide protection to the accused from double punishment, ठीक है, double punishment and self prosecution in the relation to the conviction, ठीक है, ये कौन सा आपका आर्टिकल है? तो आर्टिकल 20 है, ठीक है। आर्टिकल 20 ही आपका कहता है कि अब अब जो अपराधों के लिए दोष सिद्ध के संबंध में संरक्षण दिया गया है, ये तीन भी तीन प्रकार के होते हैं। कौन कौन से तीन प्रकार के होते हैं? इसमें तीन प्रकार के संरक्षण की बात किया जाता है। पहला, किसी भी व्यक्ति को एक अपराध के लिए केवल एक बार ही सज़ा दी जा सकती है। ये नहीं कि आज सज़ा और है, मान लीजिए कैसे इसमें कह रहे हैं कि, कि जैसे आज अभी उसने कोई अपराध किया तो अपराध किया तो उसको एक ही सज़ा दी, ये नहीं कि बार बार उसको सज़ा दी जाए, आज भी सज़ा सुना दिया जाए, इसके बाद कुछ दिन बाद और उसको वही सज़ा सुना उसी में दिया जाए सज़ा, ठीक है। तो ऐसा नहीं है, एक बार सुना दिए तो सुना दिए आप, पहला हो गया। दूसरा क्या हो गया, जैसे आप मान लीजिए किसी को, मान लीजिए किसी को किसी का वो मर्डर करने से कितनी सज़ा होती है, मान लीजिए पच्चीस साल की सज़ा होती है। तो अभी आपका वो आ गया, कोई कानून ला दिया गया कि मर्डर करने से फांसी की सज़ा होगी, ठीक है। तो लेकिन उसको उसी जो जब वो ये कानून नहीं बना था, जब वो सुनाया गया था तो उसी पर वो रहेगा। ये नहीं कि अब फांसी की सज़ा हो गई तो अब इसको फांसी दे दिया जाएगा, वो उसको पच्चीस साल की ही सज़ा होगी, फांसी की सज़ा नहीं होगी। वो फांसी की सज़ा अब कौन किन लोगों को होगी, दो नए अभियुक्त होंगे उनकी होगी। ये उन ये नहीं कि अब ये फांसी की सज़ा मर्डर में आ गया तो इनको अब चलिए पच्चीस साल पाए थे अब इनको फांसी चढ़ा दे, ये नहीं होगा, ठीक है। तीसरा क्या है, तीसरा क्या है, जैसे आप कुछ लोग होते हैं कि आपको वो उसके मतलब गवाही मतलब देना है को मतलब वो ज़बरदस्ती आपका बाध्य नहीं किया जाएगा, ठीक है। कुछ लोग कहते हैं ज़बरदस्ती गवाही दीजिए, मतलब मेरा कहने का मतलब है कि पुलिस वाले कि कोई अभियुक्त हो उसको ज़बरदस्ती उसको गवाही दिलवाते हैं, ठीक है, कि आप इस पर ज़बरदस्ती गवाही दीजिए, तो वो अपना अपनी गलती को मतलब नहीं है गलती तभी स्वीकार कीजिए, तो ये बाध्य नहीं किया जा सकता। तीन चीज़ें हो गई इसमें, ठीक है। एक अपराध के लिए एक ही बार सज़ा दी जाएगी। अपराध अगर जो कानून उस समय है उसी कानून के तहत, बगल में बाद में कानून नया चेंज हुआ तो उस पर कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा उस पर, और किसी बद किसी को बाध्य नहीं किया जा सकता, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, इसका बीस हो जाएगा। बीस बहुत इंपॉर्टेंट, बार बार क्वेश्चन पूछा था। किसी अपराध के अभियुक्त को स्वयं के विरुद्ध गवाह देने के विरुद्ध बाध्य नहीं किया जा सकता। भारतीय संविधान के, के देखिए वही क्वेश्चन आ गया, तो कौन सा है बाध्य नहीं किया जा सकता, बीस है। देखिए कितना सिंपल, हंसते हंसते इस क्वेश्चन को आप कर देंगे, ठीक है। ये नहीं कि अभी उससे पुलिस का दबाव बना वो अपने हाँ हमने ये किया, वो पता चला वो किया ही ना रहे, ठीक है, तो ऐसा नहीं किया जा सकता।
किसी व्यक्ति को एक अपराध के लिए एक ही बार से, एक बार से अधिक अभियोजित या दंडित नहीं किया जा, जाएगा। अभी हमने बताया कि 20 में तीन पार्ट थे और वही सब दिया है। अपराधों के दोष सिद्ध के संबंध में उपरोक्त संरक्षण किसके अंतर्गत, तो ये बीसी के है ना। तो एक व्यक्ति को एक ही अपराध के लिए एक ही बार दंडित किया जाएगा, यह नहीं कि उसी अपराध के लिए उसको बार बार और उनका मन करे आज अच्छा आज ये नहीं आज आपको एक सज़ा और देते हैं उसी अपराध के लिए, ये गलत है, ठीक है। तो ये बीस होगा। एस आर बोम्मई बनाम भारत संघ का निर्णय मुख्यतः भारत के संविधान के कौन से अनुच्छेद से संबंध है, ये बताना है आपका। एस आर बोम्मई अच्छा क्वेश्चन है, बताइए कौन से है। तो आर्टिकल तीन सौ छप्पन से है। किससे है? आर्टिकल तीन सौ छप्पन। तो इसका आंसर क्या होगा आपका? डी वाला आंसर होगा। अब तीन सौ छप्पन क्या है? जो राज्यों में राष्ट्रपति शासन लगता है, राज्यों में राष्ट्रपति शासन, राष्ट्रपति शासन ये लगता है, इसी से संबंधित है ये तीन सौ छप्पन। ये इसी एस आर बोम्मई केस में ये दिया गया था कि उच्चतम न्यायालय ने निर्धारित किया, मतलब इसी केस में कि आपका जो तीन सौ छप्पन है उसको न्यायिक पुनर्विलेखन, ठीक है, किया जा सकता है, न्यायिक पुनर्विलेखन किया जा सकता है आर्टिकल तीन सौ छप्पन। अब देखिए यहाँ पर राइट टू इक्वलिटी, स्वतंत्र, राइट टू फ्रीडम, धर्म की स्वतंत्रता का अधिकार, संवैधानिक उपचारों का अधिकार। सिंपल क्वेश्चन है, आप कर ही देंगे। आईएएस में क्वेश्चन भले ही आया है लेकिन ये एकदम सिंपल क्वेश्चन है। संवैधानिक उपचारों बत्तीस कहाँ है? ये देखिए डी का तीसरा, डी का तीसरा कहीं है तो यहाँ भी है, यहाँ भी है, काट दीजिए, काट दीजिए, ये होगा या ये होगा। समता का अधिकार चौदह हो गया, एक का चौदह से अट्ठारह, तो राइट टू इक्वलिटी ए से अट्ठारह, तो एक का पहला, ए का पहला, तो यही आपका हो जाएगा सी वाला, ठीक है। अब देखिए राइट टू फ्रीडम कौन सा है, तो राइट टू फ्रीडम, तो right to freedom, right to freedom ही है ना, हाँ, राइट टू फ्रीडम कौन सा है आपका, तो किस है वो तो दिया नहीं गया। धर्म की स्वतंत्रता का अधिकार पच्चीस है, तो ये पच्चीस लग दीजिए, सी का दूसरा हो गया। अब क्या है, संवैधानिक उपचार हो गया, ये भी हो गया, ये भी हो गया। अब तो राइट टू फ्रीडम कहाँ जाएगा, ये, ये इसमें जाएगा, उन्नीस में जाएगा, ठीक है। तो ये आपका राइट टू फ्रीडम, मतलब जैसे स्वतंत्र, ये प्रेस की स्वतंत्रता आपका आ जाएगा, कहीं रहने की स्वतंत्रता आ जाएगा, कहीं बसने की स्वतंत्रता आ जाएगा, तो यही जो हम छः बताए हैं वही है। तो राइट टू फ्रीडम आर्टिकल उन्नीस, ठीक है। और धर्म की स्वतंत्रता पच्चीस, संवैधानिक उपचारों बत्तीस, समता का अधिकार चौदह से अट्ठारह, तो ये आपका सी वाला सही हो जाएगा। स्वतंत्रता बी का चौथा है, हाँ बी का चौथा है, ठीक है। और ये क्या है, समता ए का पहला है, ए का पहला है, ठीक है।
नेक्स्ट चलते हैं, पंद्रह चार पंद्रह ये बाईस चार, ये बीस दो और ये सोलह चार। अभी देखिए कौन कौन सा हम पढ़ा दिए हैं। अभी हम बीस पढ़ाए थे आपको, बहुत डिटेल में पढ़ाए थे कि डबल पनिशमेंट, आपको क्या पढ़ाए थे कि डबल पनिशमेंट, तो कौन सा इसमें सुमेलित नहीं है, तो कह रहे हैं कौन सा सुमेलित नहीं है। तो ये तो ये आपका एकदम सही है कि आपका सी वाला कौन सा है, दोहरे से प्रोटेक्शन ऑफ डबल पनिशमेंट, बीस का तो ये भी सही है। अब बाईस का चार का है प्रोटेक्शन ऑफ प्रिवेंटिव डिटेंशन, तो बाईस का तो ये भी आपका सही है। कर रहे हैं पंद्रह चार सामाजिक और शैक्षिक रूप से पिछड़े वर्ग अनुसूचित जाति और जनजाति के लिए विशेष प्रावधान, तो आर्टिकल पंद्रह मूवी वाला याद रखिए। अब ये discrimination which are against the women working in state service, ऐसा विभेद जो राज्य के अधीन सेवाओं के कार्यरत स्त्रियों के पक्ष में है, तो ये कह रहे हैं, तो ये सोलह चार कह रहे हैं, ठीक है, तो ये गलत है, ठीक है, ये स्त्रियों नहीं है। यहाँ पर सोलह चार में जानते हैं क्या क्या, आर्टिकल सोलह चार में जो कहा गया वो बताते हैं। राज्य पिछड़े हुए नागरिकों के किसी वर्ग के पक्ष में नियुक्तियों और पदों का आरक्षण का प्रावधान कर सकता है। इनका कहने का मतलब है जो राज्य है, मतलब राज्य मतलब क्या होता है, सरकार, गवर्नमेंट, जो गवर्नमेंट होती है वो जो पिछड़े हुए नागरिक हैं उनके नियुक्ति और पदों का आरक्षण का प्रावधान कर। जैसे अभी क्या हुआ, ये ई डब्ल्यू एस का आरक्षण किया गया तो इसी के तहत किया गया, सोलह चार के तहत। स्त्रियों की नहीं, पिछड़े हुए नागरिक कोई भी होगा उनके आरक्षण की व्यवस्था कर सकती है, इस सोलह चार में ये कहा जाता है, ठीक है। आर्टिकल सोलह चार में कोई भी पिछड़ा नागरिक हो तो अभी ई डब्ल्यू एस का जो आरक्षण आया है ई डब्ल्यू एस का, उसमें इसी, इसी का आर्टिकल का यूज किया गया है। अब देखिए संवैधानिक उपचारों का अधिकार आर्टिकल बत्तीस होता, अल्पसंख्यकों के हितों का तो ये उनतीस आ जाएगा, अस्पृश्यता का सत्रह आ जाएगा और ये लोक नियोजन के विषय में अवसर की समानता सोलह आ जाएगा। तो लगा लीजिएगा, सिंपल ही क्वेश्चन है। यहाँ देखिए किस आर्टिकल की व्यवस्था की गई, कोई भी कानून मौलिक अधिकारों के उल्लंघन को कर पारित किया गया है तो उसे अमान्य कर दिया जाएगा। मतलब अगर मौलिक कोई भी कानून बना, वो मौलिक फंडामेंटल राइट का वायलेशन कर रहा है तो वो क्या किया जाएगा, उसको अमान्य किया जाएगा, ठीक, नल एंड वाइड करार दे दिया जाएगा। तो ये किस आर्टिकल में व्यवस्था की गई है, तो बताइए। अच्छा क्वेश्चन है, किसमें व्यवस्था की गई है।
तो किसमें व्यवस्था की गई है? आर्टिकल थर्टीन में व्यवस्था की गई है। आर्टिकल थर्टीन आपसे कोई पूछे क्या कहा कहता है, तो आर्टिकल थर्टीन ये कह दीजिएगा कि अगर कोई भी कानून बनाया गया जिसमें फंडामेंटल राइट का वायलेशन है, डायरेक्ट आप आर्टिकल थर्टीन के अंतर्गत आइए और पूरी तरह से वह नल एंड वाइड हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट चलते हैं। चौदह, पंद्रह, सत्रह, अठारह, आई होप इसको कौन सा सुमेलित नहीं है, सी वाला भी सुमेलित है, अस्पृश्यता का, और कानून के समक्ष समानता ये भी आपका सही है। ठीक है, पंद्रह है कानून के सम, का समान संरक्षण, ये आर्टिकल पंद्रह की बात कर रहे हैं कि कह रहे हैं कानून का समान संरक्षण, ये गलत है। ठीक है, आर्टिकल पंद्रह यहाँ पर क्या कह रहा है, कानून का समान संरक्षण ये नहीं होगा। ठीक है, यहाँ पर ये होगा धर्म, याद रखिएगा धर्म जो होता है मूल वंश होता है, मूल वंश, जाति, जाति नहीं है, लिंग, इसके स्थान पर मतलब इसके आधार पर आपका विभेद नहीं किया जाएगा। ठीक है, चाहे वो धर्म हो, चाहे मूल वंश हो, चाहे जाति हो, चाहे लिंग हो, इस सब के आधार पर आप मतलब विभेद आपसे वैसा बर्ताव नहीं किया जाएगा। ठीक है, कानून के समक्ष संरक्षण नहीं है, तो यही आपका गलत है। अट्ठारह उपाधियों का अंत एकदम सही है। अब देखिए समानता का अधिकार दिया गया है, राइट टू इक्वलिटी दिया गया है, राइट अगस्त। देखिए सभी क्वेश्चन पेपर में पूछे गए हैं। ठीक है, वही मैं क्वेश्चन आपको करवाता हूँ जो क्वेश्चन पेपर में पूछे जाते हैं। सिर्फ आपको करना क्या रहता है, सब्सक्राइब करना रहता है, लाइक करना रहता है, तो ये भी आप नहीं करते। राइट अगेंस्ट एक्सप्लोरेशन, शोषण के विरुद्ध अधिकार, right to religious freedom, right to cultural and educational freedom. ठीक है, तो ये बताइए आप देखिए राइट टू इक्वलिटी कहाँ है, चौदह से, वो समानता का अधिकार क्या है, चौदह से अट्ठारह। अगर स्वतंत्रता का अधिकार पूछे फिर स्वतंत्रता तो वो उन्नीस में होता है। ठीक है, स्वतंत्रता का। राइट अगेंस्ट एक्सप्लोरेशन, शोषण के विरुद्ध का अधिकार, ये कौन सा है, कौन सुमेलित नहीं है ये बताना है ना। तो शोषण के विरुद्ध अधिकार जो होता है वो तेईस और चौबीस होता है, ना कि आपका बीस से बाईस होता है। तो आपका शोषण के विरुद्ध अगर कोई अधिकार उस शोषण में ही होता है कि बालात श्रम मतलब बेगार और ये ह्यूमन ट्रैफिकिंग, ये आप सबका नहीं होता तेईस में। और चौबीस में क्या होता है, कारखाना लिख दीजिए, मतलब कारखानों में चौदह साल के बच्चों से कम काम करवाना वर्जित है। ठीक है, ये आपका बी वाला गलत है। धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार पच्चीस से अट्ठाईस धार्मिक स्वतंत्रता है। Right to cultural and educational उनतीस से तीस, ठीक है, तो ये उनतीस सांस्कृतिक एवं शैक्षणिक स्वतंत्रता का अधिकार ये उनतीस तीस है अल्पसंख्यकों के लिए। ठीक है, तो आपका कौन सा है, बी वाला गलत है। ठीक है, अगर शोषण के विरुद्ध अधिकार अगेंस्ट एक्सप्लोरेशन तो ये तीस और चौबीस होगा, ट्वेंटी थ्री एंड ट्वेंटी फोर होगा।
आर्टिकल फिफ्टीन फोर चौ पंद्रह चार और सोलह चार कर रहे हैं, और आर्टिकल पंद्रह छः सौ पंद्रह छः यहाँ पर, ठीक है, और ये ये कर रहे हैं, ये कर रहे हैं। तो इसमें क्या कर रहे हैं कि कौन सा होगा सही। अब देखिए इसमें कुछ नहीं आ रहा, कैसे नहीं आ रहा? अब देखो दो सौ तिरालीस ना, दो सौ तिरालीस ओ से कल ही हम बताए थे, तो ये तिरालीस, दो सौ तिरालीस से दो सौ तिरालीस ओ तक आपका इसी पंचायत की बात की जाती है। तो ये सी का दूसरा हो जाता है, सी का दूसरा, तो सी का दूसरा कहीं पे है, हाँ दो जगह है, इसको इसको काट ही दीजिए। अब देखिए यहाँ पर क्या है, पंद्रह चार, ठीक है, ये पंद्रह चार कहाँ पे है, तो ये कहाँ पे आ जाएगा। अब देखिए अभी हम क्या कहें यहाँ पर, धर्म जाति, पीछे क्या कहें, धर्म जाति मूल वंश, ये पंद्रह है, ठीक है, तो ये पंद्रह, ये कहाँ जाएगा, ये यहाँ पर चला जाएगा, ठीक है, ये यहाँ पर चला गया। इसके बाद आर्टिकल पंद्रह छः ये सब कहाँ है, तो ई डब्ल्यू एस अभी हम पीछे बताए थे पंद्रह छः के, तो E economically weaker section E W आर्थिक रूप से कमज़ोर वर्ग के से संचय, तो ये देखिए सो सोलह छः पंद्रह छः, ठीक है, ये सब किस में जा रहे थे, तो ये पीछे बताए थे, तो ये इसमें जा रहे थे, तो ये कौन सा जाएगा, ये बी का चौथा जाएगा। और डी का तीन सौ तीस क्या है, तो तीन सौ तीस आपका है लोकसभा में सीटें, तो ये आपका यहाँ कहाँ जाएगा, ये तो लोकसभा में सीटें, तो आर्टिकल तीन सौ तीस, तीन तीन जीरो, लेकिन ये सबके लिए नहीं है, सिर्फ अनुसूचित जाति और लोकसभा में जो अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति मतलब एस सी और एस टी के लिए सीटों का आरक्षण का प्रावधान है वो 330 में दिया गया है। किसमें, एस सी और एस टी का 330 में सीटों का दिया गया। तो 330 क्या है, लोकसभा में सीटों का। ये आर्टिकल पंद्रह छः और छः से ये ई डब्ल्यू एस है, पंद्रह चार ओ बी सी है, पंद्रह चार क्या और सोलह चार कहे तो ओ बी सी है, और छः कहे तो ई डब्ल्यू एस है, और ये दो सौ तिरालीस डी पंचायती राज संस्था, ठीक है। तो ये अच्छा क्वेश्चन था, एच पी एस सी में आया है, तो ये इसमें कौन सा सही होगा, सी वाला सही हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पर देखते हैं कौन सा क्वेश्चन सही हो, मतलब हो, इसमें कौन सुमेलित नहीं है। अब देखिए न्यायपालिका और कार्यपालिका का पृथक्करण, तो ये पचास होगा, आर्टिकल पचास सही है। और अनुसूचित जाति, the promotion of education economic interest and schedule caste and schedule tribe, तो अनुसूचित जातियों और अनुसूचित जनजातियों के शैक्षणिक और आर्थिक हितों की समृद्धि, ये कौन सा आर्टिकल है, तो ये आपका कौन सा आर्टिकल है, फोर्टी सिक्स है, ठीक, फोर्टी सिक्स है। The promotion of cooperative society, तो प्रमोशन ऑफ कोऑपरेटिव सोसाइटी, तो ये आपका गलत है। ये कह रहे हैं फोर्टी थ्री ए है, तो ये नहीं है, ये फोर्टी थ्री बी होना चाहिए, फोर्टी थ्री बी। अब ये पूछेंगे फोर्टी थ्री ए तब क्या है ये बताइए, तो उद्योगों के प्रबंध और कामकारों कामकारों का के भाग लेने से संबंधित, मतलब जो उद्योगों में भाग लेते हैं कर्मकार उनसे संबंधित है फोर्टी थ्री ए। फोर्टी थ्री बी क्या है, सहकारी सोसाइटी, ठीक है, सहकारी सोसाइटी का संवर्धन, ठीक है, promotion of cooperative society forty three B है। अब यहाँ क्या रहे हैं, ग्राम पंचायतों के गठन, तो ये तो चालीस है आपका, उसमें भी क्वेश्चन आया था आर ओ आर ओ में, सिंपल ही क्वेश्चन है। पी सी एस दो हज़ार इक्कीस में आया। देखिए कहाँ से कहाँ, थोड़ा थोड़ा आपका क्लास उलाज से जो क्वेश्चन बन रहे हैं उससे भी बना दे रहा है। तो पी सी एस जो प्री होने वाला है, हर चीज़ ध्यान से पढ़िएगा, नहीं तो धोखा हो सकता है, ठीक है। हर चीज़ डिटेल में पढ़िएगा, ये नहीं कि मैराथन पे मैराथन आप लगाए पड़े हैं और आपको दिमाग में कुछ नहीं जा रहा है। देखिए मैराथन पढ़ने का, मैराथन मैं भी पढ़ाया हूँ, ये नहीं कि मैं नहीं पढ़ाया हूँ, लेकिन वो मेरी मजबूरी थी और मैं मैराथन पे विश्वास नहीं करता हूँ, ठीक है। मैं हमेशा कॉन्सेप्ट पर और मतलब धीरे धीरे चीज़ों को समझाने पर, एक उसके अंदर तक डेप्थ में जाकर समझाने पर विश्वास करता हूँ। मैराथन इसका ए, इसका बी, इसका सी, इसका डी, ये अभी देखिए आर ओ का पेपर हुआ, कोई मैराथन काम आया? मैराथन नहीं काम आता है, काम आता है जो डीप नॉलेज से पढ़ाया जाता है वो काम आता है, ठीक है। तो यहाँ पर फोर्टी थ्री बी, संविधान के किस अनुच्छेद के द्वारा उद्योग के प्रबंधन और कर्मकारों की भागीदारी का प्रावधान दिया गया है? अभी देखिए उद्योगों के प्रबंधकों और कर्मकारों की भागीदारी, तो अभी यहाँ पर क्या दिया गया, फोर्टी थ्री ए लिखा गया था, ठीक है, वही अभी यहाँ बताए हैं। और वही क्वेश्चन कहाँ आया था, पी सी एस दो हज़ार इक्कीस में, और देखिए लोअर पी सी एस दो हज़ार उन्नीस, तो कहाँ पर आर्टिकल फोर्टी थ्री ए में बताया जाता है ये सब, ठीक है, आर्टिकल फोर्टी थ्री ए। और फोर्टी थ्री बी में क्या बताया जाता है, सहकारी मतलब कोऑपरेटिव जो सोसाइटी होती है उनका गठन से संबंधित है। अब यहाँ देखिए उपाधियों का अंत, ग्राम पंचायतों का संगठन, तो ग्राम पंचायतों का संगठन क्या है, डीपीएसपी में है। उपाधियों का अंत क्या है, ये मौलिक अधिकार है, हाँ तो मूल अधिकार है, तो ये आपका उपाधियों का अंत अट्ठारह में है ना, तो वो फंडामेंटल राइट है। छः से चौदह वर्ष के बालक के शिक्षा के अवसर प्रदान करना, ये कौन सा है? अब यहाँ का है छः से चौदह, ये भी याद रखिएगा, कौन से करें, छः से चौदह। और वहाँ पे क्या कहे थे, जब आपका ट्वेंटी वन था, article twenty one, article twenty one ये था शायद, ठीक है। तो इसमें क्या गया था, चौदह वर्ष से कम, चौदह वर्ष से जो कम होते हैं उनकी बात करता है आर्टिकल वो आर्टिकल ट्वेंटी वन में। तो चौदह वर्ष से कम की बात करता है और यहाँ पर क्या कर रहा है, कह रहा है छः से चौदह वर्ष के लिए। तो ये कौन, कौन सा है, फंडामेंटल ड्यूटी है। इंडिया अर्थात भारत राज्यों का संघ, ये क्या है, ये किसका है, ये दूसरा है, संघ और राज्य उसका क्षेत्र। तो डी का दूसरा कहीं है, डी का दूसरा, तो ये देखिए डी का दूसरा एक ही में है। देखिए ग्राम पंचायत चालीस, छः से चौदह वर्ष के लिए आपका सी का चौथा। तो ये छः से जब चौदह वर्ष के लिए, छः से चौदह वर्ष के लिए कहे तो फंडामेंटल ड्यूटी है, और चौदह वर्ष से कम कहे तो वो फंडामेंटल राइट वाला आ जाता है। ठीक है, याद रखिएगा, नहीं तो कंफ्यूज इसमें भी कर देते हैं। चालीस ये तो आप कर ही लेंगे। चालीस क्या है, ग्राम पंचायत का गठन, ये लगा दीजिए। इकतालीस क्या है, चौवालीस क्या है, तो चौवालीस आपको पता होगा क्या है, समान सिविल, सम, सिविल में समान नागरिक संहिता। तो ये चौवालीस समान है दोनों ना, तो ऐसे याद कर लीजिए। तो ए का पहला और सी का तीसरा, ए का पहला और सी का तीसरा, कहीं है ए का पहला तीसरा, ये देखिए ये एक ही में है, कितना सिंपल क्वेश्चन था। ठीक है, और फोर्टी वन देखिए क्या है, फोर्टी वन बी का दूसरा, तो बी क्या फोर्टी वन काम करना, राइट टू वर्क, काम का अधिकार। और फोर्टी एट क्या है, agriculture and animal husbandry system, तो डी का चौथा, तो डी का चौथा। ठीक है, तो agriculture and animal husbandry system D का चौथा हो जाएगा। और ये फोर्टी एट, आर्टिकल फोर्टी एट कृषि एवं पशुपालन व्यवस्था, फोर्टी फोर नागरिक संहिता, फोर्टी वन काम करने का अधिकार राइट टू वर्क, और ये फोर्टी ग्राम पंचायत का गठन। अब देखिए ये थर्टी नाइन ए अभी हम पढ़े थे, समान कार्य के लिए समान न्याय और निःशुल्क विधिक सहायता कह रहा है, तो वही है समान न्याय और निःशुल्क विधिक सहायता, ये भी सही है। चालीस है ये भी सही है, चौवालीस है ये भी सही है। अड़तालीस अभी हम क्या पढ़े हैं, नागरिक, ये नागरिक और कार्यपालिका पृथक्करण ये नहीं है। ठीक है, ये कौन सा है जो अगर आपका कार्यपालिका और न्यायपालिका का पृथक्करण, याद रखिए कार्यपालिका एवं न्यायपालिका, न्यायपालिका का पृथक्करण किसमें है, आर्टिकल पचास में है। याद रखिएगा आर्टिकल फिफ्टी में है कार्यपालिका और न्यायपालिका का पृथक्करण, तो ये आर्टिकल आपका पचास में है, तो ये अड़तालीस में दिया गया है, ये गलत है, ये सॉरी ये पचास में दिया गया है। अब पूछेंगे ये अड़तालीस में क्या है, तो अड़तालीस में क्या है, agriculture and animal husbandry system, agriculture And animal animal husbandry system 48 में है, ठीक है, तो याद रखिएगा। चलते हैं नेक्स्ट देखते हैं। देखिए हमारे चैनल की एक ही खासियत होती है कि यहाँ पर जितने भी सब्जेक्ट पढ़ाए जा रहे हैं सब कुछ एक सीरियल वाइज में, एक प्लेलिस्ट बना है, हिस्ट्री का बना है प्लेलिस्ट, ज्योग्राफी का बना है, आपका पॉलिटी का प्लेलिस्ट बना है और आपका ये साइंस का प्लेलिस्ट बना है, सब कुछ एक सीरियल वाइज में चलता है। ये नहीं कि आज ये हम पढ़ा रहे हैं कल वो पढ़ा रहे हैं, सब कुछ जाइएगा प्लेलिस्ट में देखिएगा, सब कुछ आप पढ़िए एकदम सीरियल वाइज से। अब ये क्वेश्चन मुझे नहीं लगता इसको आपको बताने की ज़रूरत हो, हो, होगी। ये देखिए, ये तो आप ही कर लीजिएगा, अभी हम बता ही दिए, अभी पीछे ही क्वेश्चन ये आया था। अंतर्राष्ट्रीय शांति और विकास इक्यावन हो जाएगा, कृषि और पशुपालन अड़तालीस हो जाएगा, ठीक है, और ग्राम पंचायतों का आपका चालीस हो जाएगा, इधर जाए चला आएगा, तो ठीक है, तो ये लगा लीजिए। देखिए कितना सिंपल क्वेश्चन था। चलते हैं देखते हैं। भारतीय संविधान में किस अनुच्छेद भारतीय नागरिकों के मूल कर्तव्य शामिल हैं? किसमें भारतीय नागरिकों के मूल कर्तव्य शामिल, तो कौन सा वो है? तो यहाँ पर आर्टिकल 51 ए में है, याद रखिएगा 51 ए में है। अब देखिए 1976 की बात है, एक समय की बात है, कौन सा 1976, इसमें क्या जोड़ा गया 1976 में? ये कब आया था? बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा, चार दो छः, तो छः आ गया यहाँ पर। बयालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा 1976 में क्या जोड़ा गया? ये फंडामेंटल ड्यूटी आपकी जोड़ी गई। क्या जोड़ा गया? फंडामेंटल ड्यूटी जोड़ा गया। अब पूछेंगे पार्ट्स किस में जोड़ा गया, तो पार्ट्स किस कौन से पार्ट्स में जोड़ा गया? तो पार्ट्स, पार्ट आपका चार ए में जोड़ा गया, ठीक है। चार क्या है? चार आपका डीपीएसपी है, उसके आगे यही, यही आता है, तो उसके आगे चार ए कर दिया गया, तो चार ए में जोड़ा गया इसको, ठीक है। अब पूछेंगे, ये भी पूछेंगे कि इसमें कितने कर्तव्य थे, मतलब कितने ड्यूटी थे, तो प्रारंभ में दस ड्यूटी लाई गई थी, लेकिन बाद में क्या हुआ था, ग्यारहवें, ग्यारहवें जो आपका ड्यूटी था उसको कब जोड़ा गया? 86, 86 कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट, ठीक है, 86। आप पूछेंगे ये डेट कब आई थी, ये कब आया था, तो ये 2002 में आया था। बहुत इंपॉर्टेंट है, बार बार पूछा जाता है। छियासीवां संविधान संशोधन जो 2002 में आया था, वहाँ पर ग्यारहवां फंडामेंटल ड्यूटी जोड़ा गया। कौन सा? ग्यारहवां फंडामेंटल ड्यूटी जोड़ा गया। अब पूछेंगे ये ग्यारहवां था क्या, तभी हम पीछे ही बताए थे, 6 से 14 वर्ष के बच्चों के लिए क्या है आपका शिक्षा के अवसर प्राप्त कर, प्रदान करना निःशुल्क है, ठीक है। तो 6 से 14 वर्ष के बच्चों के लिए शिक्षा के अवसर प्रदान करना, तो ये यही है ग्यारहवां, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं। भारत के प्रत्येक नागरिक का कर्तव्य होगा कि प्राकृतिक पर्यावरण और संरक्षण एवं सुधार, यह कथन भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में सम्मिलित है?
देखिए कितना सिंपल क्वेश्चन है। 51 क्या है, 51 ए क्या है, आपका फंडामेंटल ड्यूटी है। और यहाँ क्या कह रहा है, प्रत्येक नागरिक का कर्तव्य होगा, लिखा गया है ड्यूटी, यहाँ पे क्या लिखा गया है, duty of every citizen of India, ठीक है। तो ये लिखा गया है duty every citizen of India. तो ड्यूटी क्या उसमें है, इक्यावन ए में ड्यूटी लिखा गया है ना, तो ये क्या है, ये कुछ नहीं है ये सब। देखिए सिंपल क्वेश्चन, कितना सिंपल क्वेश्चन आया था, ठीक है। तो इक्यावन ये यही आंसर होगा। नेक्स्ट देखते हैं, Which article of the Indian constitution is related to foreign policy of India. मतलब जयशंकर प्रसाद जी वाला जो विभाग है वो आपके कॉन्स्टिट्यूशन में कौन सा है, तो जयशंकर प्रसाद जी वाला विभाग इक्यावन है, ठीक है। 51, आर्टिकल 51 जो आपके भाग चार का ही भाग है, किसका, पार्ट फोर का ही भाग है। पार्ट फोर पूछेंगे क्या है, डीपीएसपी है, directive principle of state policy, ये डायरेक्ट राज्य के नीति निर्देशक तत्व हैं। इसी में आपका जयशंकर प्रसाद जी वाला मतलब आर्टिकल 51 विदेश मामले को रखा गया है, ठीक। अंतर्राष्ट्रीय शांति सुरक्षा की अभिवृत्ति इसमें ये रखा गया है, राष्ट्रों के बीच सम्मान मतलब सम्मानपूर्वक संबंध है बनाना। नेक्स्ट चलते हैं, देखते हैं भारत के संविधान में निम्नलिखित अनुच्छेदों में से कौन सा एक भारत के प्रधानमंत्री की अपेक्षा अपेक्षा करता है कि मंत्रिपरिषद के निर्णयों से संबंधित सूचना भारत के राष्ट्रपति को प्रस्तुत करे। Which of the following article constitution of India requires the Prime Minister of India furnish information related discussion of the counselling of minister to the President of India. ये कौन सा आर्टिकल है? अच्छा क्वेश्चन है, बताइए ये कौन सा आर्टिकल आपका है। तो इस क्वेश्चन का कहने का ये मतलब है कि कौन सा एक आर्टिकल हमको बता दीजिए कि जितने भी क्रियाकलाप होंगे संघ की कार्यपालिका से रिलेटेड और जितने मंत्रिपरिषद से रिलेटेड, मंत्रिपरिषद जो कार्यकाल करेगा उसकी पूरी सूचना राष्ट्रपति को दिया जाएगा, वो कौन से आर्टिकल के अंतर्गत आएगा। तो वो आर्टिकल है 78, वो आर्टिकल 78 है। चलते हैं नेक्स्ट देखते हैं, कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है। आर्टिकल 54 कह रहे हैं आर्टिकल 54 किससे रिलेटेड है, तो कह रहे हैं आर्टिकल 54 राष्ट्रपति के निर्वाचन से संबंधित है। हाँ सही है, 54 राष्ट्रपति के निर्वाचन से संबंधित है। आर्टिकल 55, आर्टिकल 55 है राष्ट्रपति के निर्वाचन की नीति से, ठीक है। तो ये आपका 55 है राष्ट्रपति के निर्वाचन की रीति से, नीति, नीति होती नीति मेथड से, ठीक है।
एक बात बता देना चाहता हूँ कि आपका R O A R O exam पुनः हो सकता है, इसका चांस लगभग 80% है। तो प्लीज़ आप सब ये पढ़ाई करते रहिए, कभी भी हो सकता है, ठीक है, डेट भी आ सकती है उसकी। आर्टिकल 60 राष्ट्रपति पर महाभियोग चलाने की प्रक्रिया, तो आर्टिकल 60 नहीं है, आर्टिकल आपका 61 है, राष्ट्रपति पर महाभियोग चलाने की प्रक्रिया, तो ये आपका 61 है। अब आप पूछेंगे 60 क्या है, राष्ट्रपति का शपथ होता है, तो अगर शपथ पूछा जाए तो ये आपका आर्टिकल 60 होता है, ठीक, प्रेसिडेंट का, राष्ट्रपति का, राष्ट्रपति का शपथ। Article 123 power of the president to promulgate ordinance, अनुच्छेद 123 अध्यादेश प्रख्यापित करने की राष्ट्रपति की शक्ति 123 है। तो 123 आपका अध्यादेश प्रख्यापित करने की शक्ति है, तो राष्ट्रपति अध्यादेश किसके द्वारा, आर्टिकल 123 के द्वारा जारी कर सकता है, ठीक है। तो प्रेसिडेंट प्रोमुलगेट ऑर्डिनेंस याद रखिएगा, ये भी सही है। तो कौन सा आपका गलत था, सी वाला। 60 दिया गया है, 60 शपथ है, इकसठ आपका क्या है, महाभियोग। नेक्स्ट चलते हैं। भारत के राष्ट्रपति को महाभियोग द्वारा हटाने की प्रक्रिया निम्नलिखित किस, तो अभी हम बताए हैं आर्टिकल 61 है। ये बताइए, अच्छा क्वेश्चन है। 54 है, तो 54 राष्ट्रपति का निर्वाचन, तो ए का पहला, तो ए का पहला कहीं है, ये तो इधर है, ये, हाँ ए का पहला, तो ये देखिए ए का पहला यहाँ भी है, यहाँ भी है, ये भी गलत है, ये भी कैंसिल। 75 क्या है, आर्टिकल 75 बताइए, आर्टिकल 75 क्या है। तो आर्टिकल 70 प्रधानमंत्री और मंत्रियों से, प्रधानमंत्री से संबंधित होता है मेनली, और मंत्रिपरिषद से संबंधित, ठीक है। तो ए का दूसरा, ए का दूसरा हो गया। 155 क्या है, राज्यपाल की नियुक्ति, राज्य के राज्यपाल की नियुक्ति, वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट, बहुत बार पूछा जाता है। 155 पूछे तो राज्य के, राज्य के राज्यपाल की नियुक्ति, राज्यपाल की नियुक्ति, ठीक। एक सौ चौंसठ पूछे, 164 पूछे तो राज्य के मंत्रिपरिषद की जो 164 होता है, ठीक है, तो ये आपका दिख रहा है एक सौ चौंसठ है कि राज्य के मुख्यमंत्री और मंत्रिपरिषद की नियुक्ति, तो ये आपका आर्टिकल एक सौ चौंसठ ये कहता है, ठीक है, राज्य के मुख्यमंत्री और मंत्रिपरिषद की नियुक्ति से संबंधित है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, तो हो गया आपका, ये आपका पहला वाला सही है। नेक्स्ट देखते हैं कौन सा जो राष्ट्रपति की क्षमादान से संबंधित है, सिंपल क्वेश्चन है, कौन सा है, आर्टिकल 72 राष्ट्रपति के क्षमादान से संबंधित है।
कौन सा प्रावधान भारतीय संविधान के अंतर्गत संसद के सदस्यों के विशेषाधिकार उन्मुक्तियों का निर्धारण करता है? बताइए, विशेषाधिकार तथा उन्मुक्तियों का निर्धारण करता है कौन सा आपका ये, तो वो कौन सा है? आर्टिकल 105। आर्टिकल 105 क्या है? ये भारतीय संविधान का संसद के सदस्यों के विशेषाधिकार तथा उन्मुक्तियों का निर्धारण करता है। Following provision to deal privilege and immunities of the member of parliament under the constitution, ये कौन सा है? आर्टिकल 105 है। कौन सा? ये क्वेश्चन देखते हैं, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। कह रहे हैं भारत सरकार के निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद के अधीन प्रत्येक वित्तीय वर्ष के लिए भारत सरकार की प्रकलित प्राप्तियों और व्यय का एक विवरण संसद के समक्ष रखा जाता है? मतलब जो आता है और जो व्यय होता है वो किस आर्टिकल के थ्रू रखा जाता है, तो वो कौन सा आर्टिकल है? एक बार इंग्लिश में पढ़ देते हैं। Under which one of the following article of the constitution of India statement of estimated receipt, क्या कर रहा है? Estimated receipt and expenditure of the government of India has to be laid before the parliament in respect of every financial year. तो वो कौन सा आर्टिकल है? तो जो आता है और जाता है वो किसके थ्रू रखा जाता है, तो वो क्या है? आर्टिकल 112 है। आर्टिकल 112 है। नेक्स्ट देखते हैं, धन विधेयक संविधान के किस अनुच्छेद में परिभाषित किया गया है? मनी बिल की बात कर रहे हैं, तो मनी बिल संविधान के किस अनुच्छेद में परिभाषित किया गया है? तो सिंपल सवाल है 110। आर्टिकल 110 कहता है मनी बिल के बारे में। निम्न में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? बताइए कौन सा युग्म इसमें सुमेलित नहीं है। अच्छा क्वेश्चन है। कर रहे हैं धन विधेयक, तो मनी बिल कह रहे हैं 110, एकदम सही, अभी पढ़ के आ रहे हैं। राज्यों में राष्ट्रपति शासन, अभी हम पहले ही वीडियो में इसमें बताए थे, राज्यों में जो राष्ट्रपति शासन होता है तो मुंबई केस शायद इसी में आया था, ठीक है। तो ये, ये कौन है? उन्नीस तीन सौ छप्पन, ये भी एकदम सही है और ये भी सही है। राज्यों में राष्ट्रपति शासन आर्टिकल 356 है, ठीक है। क्या है? जुडिशियल रिव्यू, न्यायिक पुनर्निरीक्षण, जो आर्टिकल दो सौ तिरालीस कह रहा है। तो ये जुडिशियल रिव्यू दो सौ तिरालीस कहाँ है? अभी हम तो दो सौ तिरालीस से दो सौ तिरालीस ओ तक हम तो पंचायत आपको बताए हैं ना, ये कहाँ दो सौ तिरालीस में जुडिशियल रिव्यू आप ला के रख दिए हैं, तो ये तो गलत ही हो जाएगा, तो ये आपको गलत हो गया। यूनिफॉर्म सिविल कोड, यूनिफॉर्म जो सिविल कोड है ये तो चौवालीस सही है। तो आपका अगर आप इसको नहीं पता, मान लीजिए इसको सी वाला नहीं पता है आपको, ये तो पता है, ये तो पता है, ये तो पता है, जो नहीं पता वही गलत है, बस ऐसे भी किया जाता है क्वेश्चन।
संविधान के किस अनुच्छेद में कौन सा उपबंधित करता है कि मत बराबर होने की दशा में लोकसभा अध्यक्ष अपना मत निर्णायक होगा उसका, इसका हम ट्रिक बताए थे कि जब मत बराबर हो जाएगा, जैसे मोदी जी कहाँ पर मत बराबर होने की लोकसभा के अध्यक्ष, हाँ देखिए ये क्या है, मान लीजिए लोकसभा चल रहा है, वहाँ पर मत बराबर हो गया, यहाँ पर आपके ओम बिरला जी बैठे हैं और यहाँ भी पक्ष और विपक्ष में, ठीक है, तो यहाँ भी पचास पड़ा, यहाँ भी पचास पड़ा, तो पचास पचास मिलकर कितना हो गया, सौ हो गया। तो ये जो फिर इसके बाद ओम बिरला जी आएंगे, अपना एक वोट मोदी जी को दे देंगे, ठीक है, जब एक वोट मोदी जी को, मोदी जी जीत जाएंगे इक्यावन वोट से। तो कौन सा सौ के बाद एक वोट, तो आर्टिकल सौ, ठीक है, ये आर्टिकल सौ याद रखिएगा, आर्टिकल सौ है, जब बराबर हो जाएगा मत तो एक वोट ओम बिरला जी देंगे, ठीक है। जब केंद्रीय मंत्रिमंडल ने वर्ष 2002 में चुनाव सुधारों पर अध्यादेश में बिना किसी बदलाव के उसे राष्ट्रपति शासन राष्ट्रपति को वापस भेजा, तो राष्ट्रपति ने भारतीय संविधान के कौन से अनुच्छेद के अंतर्गत अपनी सहमति दी? 2002 में जो आपका ये देखिए आईएएस में क्वेश्चन आया है, ये करंट का क्वेश्चन है उस समय का, उस समय का। तो मेरा इस क्वेश्चन को लाने का एक पर्पज़ था कि आपको पता चले कि आईएएस में क्वेश्चन करंट से कैसे आ रहे हैं पॉलिटी में। तो आर्टिकल 123 है, ठीक है, कौन सा है, अनुच्छेद 123 है, ठीक है। इसको क्या कहा जाता है, अध्यादेश जारी। राष्ट्रपति जो प्रेसिडेंट होता है ऑर्डिनेंस किससे जारी करता है, इसी से जारी करता है, आर्टिकल 123, ठीक है। अब देखिए इसको कुछ, कुछ मत करिए, ये एकदम सिंपल क्वेश्चन है। यहाँ लिखा गया है ऑर्डिनेंस, सॉरी ये देखिए यहाँ पर लिखा गया है ऑर्डिनेंस और यहाँ लिखा गया है प्रेसिडेंट। प्रेसिडेंट पकड़िए, ऑर्डिनेंस पकड़िए, 123 आ ही गया। आर्टिकल याद रहना चाहिए बस, कुछ नहीं है इसमें, कुछ करना ही नहीं क्वेश्चन में। देखिए वित्त विधेयक के बारे में विशेष उपबंध किस अनुच्छेद के अंतर्गत दिया गया है, बताइए। वित्त विधेयक के बारे में विशेष अनुबंध किसके अंतर्गत दिया गया, तो आर्टिकल 117, ठीक, आर्टिकल 117 में दिया गया है वित्त विधेयक। मनी बिल में, मनी बिल अगर कहे तो एक एक जीरो, एक सौ दस, आने वाला जाने वाला 112। संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत सदन के किसी भी सदस्य का सदन की अनुमति के बिना 60 दिनों की तक सदन के सभी बैठकों की अनुपस्थित रहने पर उसके द्वारा रिक्त द्वारा सदन रिक्त घोषित किया जाए। मतलब इनका ये कहने का मतलब अगर बच्चा स्कूल में 60 दिन तक नहीं आता है तो उसको स्कूल से नाम काट दिया जाएगा। तो वो बच्चा कोई भी हो सकता है, लेकिन वो कौन से कानून के तहत बच्चे के नाम काटा जाएगा, तो याद रखिए ये आपका दिया गया है। तो ये आर्टिकल 101 आपका होगा चार, एक सौ एक चार के तहत, ठीक है, याद रखिएगा। अच्छा क्वेश्चन बार बार पूछा जाता है। तो आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और वीडियो को, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, क्योंकि आपके पीसीएस तक, इसके बाद आपका आईएएस भी आने वाला पेपर, सब कुछ यहाँ पर कंप्लीट कराया जाएगा, ठीक है। अभी हम एंशिएंट हिस्ट्री का भी पार्ट लाएंगे, ठीक है, और आपका करंट का भी लाएंगे, ठीक है। तो आप प्लीज़ बने रहिएगा चैनल पर और सब्सक्राइब कर दीजिएगा, लाइक कर दीजिएगा। धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।